Hello everybody, welcome to Magnet Brains. मैं हूं अनीशा, आपकी अपनी इंग्लिश एडुकेटर, और आज मैं स्टार्ट करने वाली हूँ क्लास 11th की जो आपकी इलेक्टिव बुक है इंग्लिश की, जिसका नाम है woven words, उसका एसे नंबर 7 बोले तो निबंध नंबर 7 स्टार्ट करूँगी मैं, जिसका नाम है bridges. bridges का मतलब होता है पुल, हिंदी में हम बोलते हैं ना पुल से जा रहे हैं, ब्रिज से जा रहे हैं, एग्जैक्टली वही पुल के बारे में हम यहाँ बात कर रहे हैं, लेकिन वो वाला जो पुल जिसके ऊपर हम गाड़ी ले जाते हैं उसकी बात नहीं हो रही। दो चीज़ों के बीच में जब पुल ब्रिज बनता है और वो उन दो चीज़ों को कनेक्ट कर रहा है, कुछ इसी से रिलेटेड आज हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। एंड उससे पहले हम स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर के ऑथर के बारे में जानते हैं कि who is the author of this chapter. So the picture you could see on my left hand side is Kumudini Lakhia. यही इस निबंध की, इस ऐसे की नरेटर भी हैं और राइटर भी हैं, यानी कि इन्होंने ये पूरा ऐसे लिखा भी है और अपनी मुंह ज़बानी नरेट भी किया है अपनी लाइफ की पूरी स्टोरी को। So Kumudini Lakhia born in 1930, 1930 में इनका बर्थ हुआ था और ये अभी भी अलाइव है। At this point of time around 91 years की इनकी एज है और 17 मई 1930 को इनका बर्थ हुआ था। Is a renowned Kathak dancer and choreographer was taught and influenced by the famous Ram Gopal. तो ये कुमुदिनी लाखिया कौन है? रिनाउंड यानी बहुत फेमस कथक की डांसर है और कोरियोग्राफर भी है, यानी दूसरे लोगों को डांस भी सिखाती हैं। एंड इनको किसने सिखाया था डांस? इनके डांस टीचर कौन थे? राम गोपाल। ये एक बहुत फेमस इंडियन कथक डांसर है। She has performed in over 40 countries but chose to give up her career as a solo performer to start the Kadamb Dance Center in Ahmedabad. तो इन्होंने कम से कम 40 कंट्रीज में, देशों में अपने परफॉर्मेंस किए हैं और बाद में इन्होंने सोलो परफॉर्मर बनना मंजूर नहीं था, यानी कि अलोन, जब आप अकेले स्टेज पे परफॉर्म करते हो, तो बाद में इन्होंने ये अपने सोलो परफॉर्मेंस जो था उसको गिव अप कर दिया, यानी बोल दिया कि अब से मैं ये नहीं करूँगी क्योंकि अब मुझे अपना डांस सेंटर खुद का खोलना है, जिसका नाम था कादम्ब डांस सेंटर। और ये कहाँ है डांस सेंटर? अहमदाबाद में। Where she train students in the art of classical Kathak dance. और यहीं पर इस डांस एकेडमी में वो अपने स्टूडेंट्स को ट्रेनिंग देती हैं कथक डांस की, और ये एक क्लासिकल डांस फॉर्म है। Her other achievements include choreography for two very successful Hindi films. इसके अलावा इन्होंने हमारी हिन, इन, हिंदी सिनेमा, जो इंडियन सिनेमा है, उसकी दो बड़ी बड़ी मूवीज़ में डांस की कोरियोग्राफी करी है, जिसका नाम है उमराव जान एंड दूसरी है Sur Sangam. Her awards include All India Sangeet Natya Kala Award in 1977। तो इसके अलावा इन्होंने बहुत सारे डांस अवार्ड्स भी विन किए हैं, यानी जीते हैं, जैसे कि ऑल इंडिया संगीत नाट्य कला अवार्ड इनको मिला था ईयर 1977 में। संगीत नाटक अकादमी नेशनल अवार्ड मिला था इनको 1982 में। कला रत्न अवार्ड, संगीत कला संगम, ये दोनों ही अवार्ड्स उनको ईयर 1982 में मिले थे। एंड द पद्मश्री इन 1987, और सबसे बड़ा अवार्ड पद्मश्री अवार्ड इनको ईयर 1987 में मिला था।
On the occasion of 50 years of independence, the city of Ahmedabad awarded her with the Nagar Bhushan. जब हिंदुस्तान को आज़ाद हुए, इंडिपेंडेंट हुए, 50 इयर्स हो गए थे, तो इस सेलिब्रेशन में, इस ओकेशन में अहमदाबाद सिटी के रिनाउंड लोगों ने इनको नगर भूषण का भी अवार्ड दिया था। तो इन्होंने बहुत सारे अवार्ड्स अपनी लाइफ में जीते हैं। ओके, और आज की जो हमारी ये स्टोरी है वो कुमुदिनी लाखिया की लाइफ की स्टोरी है कि कैसे ये कथक डांसर बनी, इनका चाइल्डहुड यानी बचपन कैसा था, फिर जब ये बड़ी हुई तो उन्होंने कहाँ कहाँ वर्क किया, कहाँ कहाँ इनको अवार्ड्स मिले, और एंड में इनकी फैमिली लाइफ, मैरिड लाइफ, बच्चे सब कैसे थे और इनका लाइफ को लेकर क्या व्यू है। और इन सारी चीज़ों से जो भी वो लाइफ में वो अपने करती हैं, वो अपने डांस कथक से ही वो इंस्पायर्ड है। कैसे अपने, अपनी लाइफ को और कथक के डांस को वो जोड़ती हैं, यानी एक ब्रिज के थ्रू, एक पुल जैसे कि इन दो चीज़ों को जोड़ रही है, वो चीज़ पढ़ेंगे आज हम इस ऐसे में। So let's begin with the explanation of the essay. If my younger self could see me now, she would be incredulous. अब ये इफ माय कौन है? माय यानी मेरा, यानी खुद कुमुदिनी लाखिया ये बोल रही है कि अगर मेरा यंगर सेल्फ, यानी आज तो मैं बहुत बड़ी हूँ, पर मेरा यंगर सेल्फ, जब मैं, अगर मेरा बचपन वाली कुमुदिनी आज इस बड़ी वाली कुमुदिनी को देखती तो वो इनक्रेडुलस हो जाती, यानी अनएबल टू बिलीव समथिंग, यानी उसे यकीन ही नहीं होता कि आज मैं इतनी बड़ी डांसर बन गई हूँ। That I would work in the field of dance और decipher and translate dance for my own comprehension. तो वो बचपन वाली कुमुदिनी को इस बड़ी वाली कुमुदिनी को देखकर ये यकीन नहीं होता कि आज मैं कहाँ वी-, अ, किस फील्ड में काम कर रही हूँ, डांस की फील्ड में, और डेसिफर कर रही हूँ, यानी सक्सेसफुल हूँ बहुत ज़्यादा डांस फॉर्म को अंडरस्टैंड करने में, और इस डांस को ट्रांसलेट करती हूँ मैं अलग-अलग प्लेज में और अपने कॉम्प्रिहेंशन में, यानी मुझे खुद को समझ में आता है कि डांस क्या है और उसको कॉम्प्रिहेंड, यानी इसको ट्रांसलेट कैसे करना है, कॉम्प्रिहेंड कैसे करना है, समझना कैसे। Call it choreography if you wish. तो ये हम रीडर्स को कह रहे हैं कि आप चाहें तो इसको कोरियोग्राफी भी कह सकते हैं कि मैं एक डांस कोरियोग्राफर हूँ, यानी लोगों को डांस सिखाती हूँ Kathak. Would have been unbelievable, तो वुड हैव बीन अनबिलीवेबल माने ये बात विश्वास करने जैसी नहीं होती अगर बचपन वाली कुमुदिनी आज इस बड़ी कुमुदिनी को देखती तो। In this respect, I am particularly envious of dancers who claim that they were born to dance. Envious का मतलब समवेयर जेलस. तो वो कहती है कि अगर डांस की ही बात मैं करूँ, इन दिस रिस्पेक्ट, जो डांसर्स अपन, उन, अपने आप को कहते हैं कि we were, we are born to dance, यानी हम पैदा ही डांस के लिए हुए हैं और हम बचपन से ही बहुत डांस करते हैं, कहते हैं उन डांसर्स को देख के मैं बहुत एनवियस, बहुत जेलस फील करती हूँ।
Implying that it was clearly laid out for them from the beginning. Implying यानी कि हिंट, और वो लोग बचपन से ये चीज़ बोलते आते हैं कि we were born to dance, we were born to dance. हमेशा ये चीज़ दुनिया वालों के सामने हिंट करते रहते हैं कि हम तो डांस के लिए पैदा हुए हैं, और शुरू से बिगनिंग से यही चीज़ बोलते आते हैं। तो कुमुदिनी कहती है कि मैं इन टाइप के लोगों से बहुत ज़्यादा एनवियस यानी जेलस फील करती हूँ कि ये लोग ऐसा क्यों कहते हैं। I must say I find this assertion dubious. Assertion यानी कि टू डिक्लेयर समथिंग कॉन्फिडेंटली, यानी जब आप कोई चीज़ कॉन्फिडेंटली बहुत, अ, बहुत कॉन्फिडेंस से बोलते हो, डिक्लेयर कर देते हो कि अरे मैं तो बॉर्न टू डांस हूँ, तो ये असर्शन है। डूबियस का मतलब क्या होता है? डाउटफुल यानी नॉट श्योर। किसी चीज़ को लेके आप बहुत डाउटफुल हो, आपको मतलब अभी संदेह है इस बात पे, संदेह नहीं है, संदेह है सॉरी, डाउट है और आप श्योर नहीं हो। तो कुमुदिनी कहती है कि मैं तो कहूँगी कि ये जो असर्शन, ये जो लोग डांसर्स डिक्लेयर कर देते हैं कि we are born to dance, मैं तो उसके बारे में बहुत डूबियस हूँ, यानी इतना श्योर नहीं हूँ कि पता नहीं ये लोग ऐसी इतनी बड़ी बात कैसे बोल देते हैं। It is rarely that easy. वो कह रहे हैं, वो कहती है कि ये बहुत रेयरली ईजी है, यानी ये इतना आसान नहीं है कि आप बोल रहे हो कि मैं तो बॉर्न टू डांस था या बॉर्न टू डांस हूँ। It's not easy, dance is not easy. To dance means to struggle. Dance का, डांस का मतलब ये है कि आपको स्ट्रगल करना है, मेहनत करनी है आपको बहुत। I believe it is the same in any discipline because discipline itself is a struggle. तो वो कहती है कि डांस एक डिसिप्लिन की तरह है, यानी डिसिप्लिन बोले तो सुबह टाइम पे उठना, टाइम पे खाना, टाइम पे सोना, टाइम पे काम करना, टाइम पे पढ़ाई करना, एवरीथिंग इन डिसिप्लिन। तो वो कहती है कि डांस एक तरीके का डिसिप्लिन है। जैसे खुद को डिसिप्लिन में ढालना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट है, एक स्ट्रगल जितना है, डांस भी एक स्ट्रगल है। पैदा होते से ही आप डांस और उसकी छोटी-मोटी बारीकियां नहीं सीख सकते, आपको लर्न करना पड़ता है, आपको ट्रेनिंग लेनी पड़ती है। I believe I was not simply born to dance. तो वो कहती हैं कि मैं तो इस बात से यकीन से कहती हूँ कि मैं बॉर्न टू डांस नहीं थी, यानी डांस के लिए तो मैं पैदा नहीं हुई थी। I was born to live, मैं पैदा हुई थी लिव करने के लिए, यानी जीने के लिए। मुझे तो डांस का मीनिंग भी नहीं पता था। And now as a patchwork of my life comes into clearer clearer focus, I can see clear bridges between my life experiences and my work in dance. Patchwork का मतलब क्या होता है? Needle work in which colours and designs are sewn together. जब आप किसी पैच पे, किसी कपड़े के टुकड़े पे नीडल यानी सुई धागा से कढ़ाई बुनाई करते हो, पैच वर्क यानी सिलाई करते हो और सब चीज़ों को जोड़ जोड़ के एक बड़ी सी चीज़ बनाते हो, सूट रेडी करते हो, उसे हम पैच वर्क कहते हैं। तो वो कहती हैं कि जैसे पैच वर्क, मेरी लाइफ की भी अलग-अलग चीज़ें जैसे अलग-अलग पैचेस को मिला के एक पूरी ड्रेस तैयार होती है, मेरी लाइफ में भी अलग-अलग एक्सपीरियंसेस और चीज़ों को मिला के जैसे मुझे लाइफ अब मेरी क्लियर फोकस यानी क्लियरली दिखती है आज की डेट में कि मेरी लाइफ क्या थी और कैसी हुई है, मैं ये चीज़ क्लियरली देख सकती हूँ कि मैंने अपनी लाइफ में आज तक क्या-क्या एक्सपीरियंस किया है और आज तक मेरा डांस में मैंने जितना काम किया है, इन दोनों चीज़ों के बीच में मुझे क्या दिखता है, एक ब्रिज दिखता है।
यानी जितना भी मैंने आज तक लाइफ में डांस की फील्ड में काम किया है और जितना भी मैंने अनुभव यानी एक्सपीरियंस प्राप्त किया है उस काम से, ये दोनों एक दूसरे को जोड़ते हैं, लिंक करते हैं, क्योंकि आज मैंने जितना भी अनुभव या एक्सपीरियंस मैंने गेन किया है वो सब मेरे काम यानी मेरे डांस की वजह से ही है। तो दोनों एक दूसरे को लिंक करते हैं ना जोड़ते हैं, एक तरीके का ब्रिज बनता है इन दोनों के चीज़ों में। In all truth as a child, वो कहती है इन ऑल ट्रूथ यानी सच कहूँ तो एज अ चाइल्ड जब मैं बच्ची थी, I never did want to dance, मुझे कभी डांस करना ही नहीं था। It was forced upon me by a doting mother. मैं खुद से कभी डांसर नहीं बनना चाहती थी, ये चीज़ मेरी माँ ने मेरे ऊपर फोर्स करी कि नहीं तुम्हें तो डांसर बनना है, क्योंकि मेरी मदर बहुत डॉटिंग थी, यानी एक्सट्रीमली फॉन्ड ऑफ समथिंग, यानी डांस के लिए मेरी मॉम बहुत क्रेजी थी और इसीलिए वो चाहती थी कि मैं भी एक डांसर बनूं, अदरवाइज पर्सनली मैं कभी भी डांसर नहीं बनना चाहती थी। एंड अ साइलेंट फादर, और वो अपने फादर के लिए क्या बता रही है कि मेरे फादर बहुत साइलेंट थे, यानी शांत स्वभाव के थे और चुप रहने वालों में से थे। My father probably kept his peace to avoid argument. तो वो बोलती है मेरे फादर हमेशा शांति रखते थे ताकि उनकी मदर के साथ उनके फादर की कोई आर्ग्यूमेंट ना हो, क्योंकि मदर हमेशा चाहती थी डांसर बने और मेरे फादर ऐसा चाहते थे, बेसिकली इनके फादर ऐसा चाहते थे कि ये कुछ डिफरेंट करे लाइफ में। From the beginning my lessons took place under trying conditions, though I believe that the conditions were more trying for my mother than for me. तो कुमुदिनी कहती है फ्रॉम द बिगनिंग, शुरुआत से जो मेरे डांस के लेसन्स थे वो बहुत ट्राइंग कंडीशंस में शुरू हुए, यानी बहुत मुश्किल से, बहुत मेहनत से, मुझे बहुत मेहनत लगती थी और मुश्किल लगती थी डांस सीखना। बट वो कहती है यकीनन ये ज़्यादा डिफ़िकल्ट मेरी मदर के लिए था, मुझसे ज़्यादा डिफ़िकल्ट मेरी मदर के लिए था मुझे डांस में ट्रेनिंग कराने का। शी ट्रैवल्ड इन लोकल, मेरी मदर जो है वो लोकल ट्रेन में खचाखच जो इस तरीके से बॉम्बे में भरी रहती है, कहती है मेरी मदर लोकल ट्रेन में मुझे ले जाती थी, ट्रैवल करती थी, जो कि बहुत ओवर क्राउडेड रहती थी, यानी बहुत ज़्यादा भीड़ भड़क्का रहता था। To dance with an unwilling child, और अनविलिंग चाइल्ड यानी वो बच्चा जो डांस नहीं करना चाहता। तो कुमुदिनी यहाँ खुद के लिए कह रही है कि मेरी मॉम के लिए ज़्यादा डिफिकल्ट था कि वो इतनी क्राउडेड लोकल ट्रेन में ट्रैवल करती थी और ज़बरदस्ती मुझे ले जाती थी, क्योंकि मैं अनविलिंग चाइल्ड थी, मुझे डांस नहीं सीखना था, लेकिन फिर भी वो मुझे डांस क्लास ले जाती थी। Tired from a way whole day at school, क्योंकि मैं पूरा दिन स्कूल की थकी आ रही आती थी, फिर मेरी मम्मी मुझे ज़बरदस्ती डांस लेसन के लिए ले जाती थी। तो मेरी कभी इच्छा नहीं थी, ना मैं कभी डांसर बनना चाहती थी, मेरी माँ ने ही मुझे फोर्स किया डांसर बनने के लिए। She waited a whole hour in the not so clean ante room of my guru's house and then endured the same journey back.
एंटे रूम का मतलब क्या होता है? किसी भी जगह का वेटिंग रूम या वेटिंग एरिया। तो कुमुदिनी बताती कि जो मेरी मॉम है वो पूरा होल आवर यानी पूरा एक घंटा, पूरा वन आवर इतना क्लीन भी, मेरा, जहाँ मैं डांस सीखने जाती थी मेरे गुरु के हाउस में, वहाँ पे जो उनका वेटिंग रूम, जो एंटी रूम था वो इतना क्लीन, इतना साफ सुथरा नहीं था, लेकिन फिर भी मेरी खातिर मेरी जो मॉम है वो वहाँ पे एक घंटा वेट करती थी कि जब तक कुमुदिनी डांस सीखे मैं यहाँ वेट करती हूँ। And endured the same journey back. Endured यानी सफर्ड पेशेंटली, यानी यही मुश्किल से इतनी भीड़ भड़क्के वाली जो पूरा एरिया था और ट्रेन था उससे वापस से उतना ही मुझे ले जाती थी वापस घर भी, यानी पहले लेके आती थी, फिर वेट करती थी, फिर वापस मुझे घर तक लेके जाती थी। This was in Bombay. और ये कहाँ की बात है, ये लोग कहाँ रहते थे तब? बॉम्बे में। And my first dance lessons were with Guru Sundar Prasad who lived in Chowpatty while we lived in Khar. तो वो कहते हैं कि जब मैंने पहले डांस लेसन सीखे थे वो मैंने अपने गुरु सुंदर प्रसाद से सीखे थे, जो कि ये हैं, और ये कहाँ रहते थे? चौपाटी में, बॉम्बे में। और हम लोग कहाँ रहते थे? खार एरिया में। तो वो कहती थी हम कैसे जाते थे खार से चौपाटी तक, हम लोग ट्रेन लेते थे और फिर एक बस लेते थे और फिर हम वॉक करते थे। And the whole trip रफली टुक रफली forty five minutes each way. तो कहती है कि पहले हम ट्रेन से ट्रैवल करते थे, फिर हम बस जाते थे, फिर हम थोड़ा वॉक भी करते थे, और रफली एक तरफ का जाना 45 मिनट्स लगता था। ईच वे लिखा है ना कि 45 मिनट्स जाना और 45 मिनट्स आना। इस बीच में एक घंटा मेरी मॉम डांस वेटिंग रूम में भी मेरा वेट करती थी। तो इत-, ये डेली का हो गया था। Interestingly, it was a film industry that spurred my mother to enroll me in dance classes. Spurred का मतलब क्या होता है? Encouragement for growth and development. जब किसी चीज़ को देखते हो आप और इनकरेज हो जाते हो कि ठीक है, मुझे तो अब अपनी बेटी को इसी फील्ड में ग्रो कराना है, उसी को इसी फील्ड में डेवलप कराना है, वो स्पर्ड होता है। तो वो कह रही है कि जो एक इंटरेस्टिंग खास तौर की बात तो ये थी कि फिल्म इंडस्ट्री की एक फिल्म इंडस्ट्री ऐसी चीज़ थी जिसने मेरी माँ को बहुत इनकरेज किया ताकि वो मुझे एनरोल कर पाए, यानी रजिस्टर करा पाए डांस क्लासेस में। मेरी माँ अलग-अलग पिक्चरों में डांस देखती थी और फिर उनको वो चीज़ें अट्रैक्ट करती थी या उन चीज़ों से मैं अट्रैक्ट होती थी और उनको लगा कि हाँ मेरी बेटी डांस कर सकती है लाइफ में, इसी वजह से उन्होंने मुझे रजिस्टर कराया डांस क्लासेस के लिए। When I was 7, we went to see a movie starring Mumtaz Ali, father of comedian Mahmood. तो कुमुदिनी बताती हैं जब मैं 7 साल की थी तो हम लोग एक मूवी देखने गए थे जिसमें स्टार, जिसमें एक्टर कौन था? मुमताज़ अली। और ये मुमताज़ अली कौन है? फादर है, यानी पिता है कॉमेडियन का, यानी जो हंसी मजाक करता है महमूद का, ठीक है।
तो ये फादर है और ये सन है, ठीक है ना। तो ये मुमताज़ अली है और ये महमूद है। मुमताज़ अली या Ali did a dance number in the film with which I became fascinated. Fascinated यानी कि attract, strongly attracted and interested. किसी चीज़ को आप अट्रैक्ट हो रहे हो, देख के इंटरेस्टेड हो रहे हो कि वाह यार क्या डांस किया है। तो वो कह रही है कि जब हम ये मूवी देखने गए थे तो मुमताज़ अली ने बहुत अच्छा एक डांस नंबर यानी डांस परफॉर्मेंस करी थी फिल्म में, और वो डांस देख के मैं बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट हो गई। कौन? Kumudini. When we arrived home, I began prancing around the house, imitating the film actor, and my mother, who was quietly watching, was the one who said, Kumudini, you're born to dance. तो वो कह, प्रांसिंग का मतलब क्या होता है? डांसिंग, यानी नाचना, घर में इधर उधर फुदकना और नाचना। इमिटेटिंग का मतलब क्या होता है? कॉपिंग, जब आप किसी को कॉपी कर रहे हो, किसी की नकल उतार रहे हो। तो कुमुदिनी कहती है कि जब हम मूवी देख के घर वापस आए तो मैं वही मुमताज़ अली वाला जो डांस है वहाँ पे घर में प्रांसिंग कर रही थी, यानी कॉपी कर रही थी, इमिटेट कर रही थी, इधर उधर नाच रही थी। और जब मेरी मदर थी वो क्वाइटली मुझे देख रही थी कि कैसे मैं उस फिल्म एक्टर का डांस घर आके कॉपी कर रही हूँ। और फिर उन्होंने मुझे बोला कि Kumudini, you are born to dance, तुम तो डांस करने के लिए पैदा हुई हो, इतना अच्छा डांस कर रही हो। Ironically I have no recollection of this story. Ironically मतलब ये बड़ी विडंबना की बात है कि ये जो बात है कि मैं इस तरीके से घर में डांस कर रही थी, मूवी देख के जब आई थी, मुझे कोई रिकलेक्शन नहीं है, यानी मुझे ये याद ही नहीं है। जब मैं बड़ी हो गई तो बाद में मुझे मेरी मदर ने ये चीज़ बताई थी। It was my mother who saw the innate ability in me. In innate यानी कि इनबॉर्न या नेचुरल। तो वो बोलती कि, कि डांस की जो नेचुरल या इनबॉर्न क्वालिटी थी ये मेरी माँ ने ही मुझमें नोटिस करी थी सबसे पहले। Her belief was so strong that she went through the grueling exercise of taking me to dance classes 4 days a week without complaint. Grueling यानी कि एक्सट्रीमली टायरिंग, बहुत थकावट से भरी। तो ये बोल, कुमुदिनी कहती कि मेरी माँ की ये बिलीफ, ये यकीन था, स्ट्रांगली यकीन था कि मेरी बेटी बहुत अच्छा डांस करती है और इसीलिए थकावट भरे हफ्ते के 4 दिन वो मुझे स्कूल से मैं भले थकी हारी भी आती थी, वो मुझे डांस क्लासेस ले जाती थी हफ्ते के 4 दिन विदाउट एनी कंप्लेंट, यानी बिना किसी शिकायत के, बिना किसी माथे पे शिकन जाए कि मुझे इतना जाना पड़ रहा है, आना पड़ रहा है अपनी बेटी को लेके, फिर 1 घंटा मैं अपनी बेटी के लिए रुक भी रही हूँ, तो ऐसा कुछ नहीं था। वो खुशी खुशी मुझे ले जाती थी क्योंकि वो चाहती थी कि मैं एक डांसर बनूँ। However, my childhood education was composed of much more than just dance and academics. तो कुमुदिनी कहती है कि मेरा जो चाइल्डहुड, जो मेरा बचपन था, अम, या जो मेरा एजुकेशन था मेरे बचपन में, उसमें सिर्फ डांस और एकेडमिक्स से ज़्यादा बहुत कुछ था। यानी मैं सिर्फ बचपन में पढ़ाई लिखाई और डांस नहीं करती थी, इससे भी कई ज़्यादा और भी कुछ चीज़ें करती थी। I did not live in a vacuum. मैं कभी भी वैक्यूम में नहीं रही, यानी एम्प्टीनेस, यानी कभी भी मेरी माँ ने मुझे खाली नहीं छोड़ा, कुछ ना कुछ एक्टिविटी में हमेशा मेरा बचपन में मुझे इन्वॉल्व रखा।
I was surrounded by life and learned many of my lessons there. I lessons that I still carry with me. तो कुमुदिनी कहती है कि मेरे आसपास मेरी लाइफ से मैं घिरी हुई थी एंड मैंने अपनी लाइफ, अपनी ज़िंदगी से बहुत सारे लेसन्स, बहुत सारी सीख सीखी है और ये जो लेसन्स मैंने सीखे हैं अपनी लाइफ से, I still carry with me. आज मैं इतनी बड़ी हो गई हूँ, स्टिल मैं इन लेसन्स को अपने साथ रखती हूँ और इन जो भी मैंने सीख सीखी अपनी लाइफ में वो आज मैं अपने डांस में आज भी यूज़ करती हूँ। I grew up during a volatile era, a time of war. India's independence movement compounded by World War II, in which India played a role in military operations. Volatile era का मतलब क्या होता है? A situation that is likely to change suddenly. वो एरा उस टाइम पे मैं, मतलब मेरा बचपन और मैं इस ज़माने में जब बड़ी हुई हूँ जब वॉलेटाइल एरिया था, यानी एक ऐसी सिचुएशन जो कभी भी सडनली कुछ भी हो जाए चेंज हो जाता था। क्यों? क्योंकि वो टाइम ऑफ वॉर था, क्योंकि सेकेंड वर्ल्ड वॉर, विश्व युद्ध दो चल रहा था उस वक्त और इंडिया की इंडिपेंडेंस मूवमेंट भी चल रहा था, तो हमेशा वॉर का ज़माना था, तब मैं बड़ी हुई और कभी भी लड़ाई हो जाती थी, कभी भी सडनली कुछ भी सिचुएशन चेंज हो जाती थी। कंपाउंडेड का मतलब क्या होता है? टू बिकम वर्स, और सिचुएशन बहुत ज़्यादा वर्स थी क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था जिसमें इंडिया क्या रोल प्ले कर रही थी इन मिलिट्री ऑपरेशंस, यानी इंडिया ने अपने मिलिट्री ट्रूप्स, अपने आर्मी आर्मी सोल्जर्स को भेजा था और मिलिट्री में उनको लड़ने के लिए भेजा था क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू में सोल्जर्स की ज़रूरत थी। तो कह रही थी मेरा बचपन कुछ इस तरीके का वॉर के बीच में गुजरा है। My father being an engineer was called upon to build the the cantonment areas in Delhi, first in Delhi, then in Naini and Allahabad. तो वो कहती कि अब अपने फादर के बारे में बताती कि मेरे फादर कौन थे। मेरे फादर एक इंजीनियर थे एंड वॉज कॉल्ड अपॉन, उनको बुलवा लिया गया था सबसे पहले दिल्ली में। क्यों बुलवाया था इनके फादर को? कैंटनमेंट एरियाज बनाने के लिए, यानी मिलिट्री कैंप्स, क्योंकि वर्ल्ड वॉर टू थी, मिलिट्री कैंप्स बनने थे सोल्जर्स के रहने के लिए। तो क्योंकि इनके फादर इंजीनियर थे, इनको बुलवा लिया गया था कि आप आओ दिल्ली में सबसे पहले, वहाँ मिलिट्री कैंप्स, कैंप्स बनवाओ और फिर नैनी नाम की जगह पे आओ, यहाँ भी मिलिट्री कैंप्स बनने। Naini is a place in UP, Uttar Pradesh, और फिर इलाहाबाद आके मिलिट्री कैंप्स बनवाओ। तो कहती है कि मेरे फादर तो हमेशा ट्रैवल करते रहते थे क्योंकि इंजीनियर थे। In Delhi we were allotted a sprawling house on Hardinge Avenue, now Tilak Marg. तो कहती है जब हम दिल्ली गए, मेरे फादर जब दिल्ली गए तो हम भी उनके साथ बॉम्बे से दिल्ली रीलोकेट होके गए, तो वहाँ पे हमें एक क्या अलॉट किया गया, क्या दिया गया गवर्नमेंट द्वारा हमें एक स्प्रॉलिंग हाउस, स्प्रॉलिंग यानी spreading over a large area, बहुत बड़ा, दूर तक जहाँ तक नजर जाए समझो वहाँ तक घर था। एक काफ़ी बड़ा हमें घर रहने को दिया था हार्डिंज एवेन्यू नाम की लोकेलिटी में, जिसको आज की डेट में हम तिलक मार्ग कहते हैं दिल्ली में। With Liaquat Ali, later prime minister of Pakistan as our neighbour. तो कहती है जहाँ हम रहने गए थे हमारे नेबर, हमारे पड़ोसी कौन थे? लियाकत अली, जो लेटर बाद में जाके पाकिस्तान के क्या बन गए, प्राइम मिनिस्टर बन गए। तो कहती है ये हमारे नेबर यानी पड़ोसी थे।
अभी उस ज़माने की बात है जब इंडिया और पाकिस्तान डिवाइड नहीं हुआ था, इंडिया और पाकिस्तान अभी एक ही था, ये तब की बात है। Once his gardener caught me and my brother Suresh picking guavas from his tree. तो बताती हैं कि एक दिन मैं और मेरा भाई सुरेश, हम दोनों लियाकत अली के जो गार्डन में थे, हम लोग वहाँ पे क्या पिकिंग कर रहे थे, यानी चुपके से क्या चुरा रहे थे, गुआवाज, यानी अमरूद चुरा रहे थे एक दिन हम, और उनका जो गार्डनर, उनका जो माली था, उसने हमें देख लिया, मुझे और मेरे भाई सुरेश को। He grabbed us by the ear and presented us before the master for punishment. तो गार्डनर यानी माली ने क्या किया, हमको कान से खींच के पकड़ते हुए गया और पनिशमेंट दिलवाने के लिए अपने मास्टर के पास, यानी हमें लियाकत अली के पास लेकर गया। Liaquat Ali not only let us keep the guavas but extended an open invitation to pick the fruits whenever we wished. तो लियाकत अली ने, कहती है लियाकत अली ने हमें तो कोई पनिशमेंट नहीं दी, उसने तो हमको बोला जो तुमने गुआवास, जो अमरूद यहाँ से लिए हैं वो ले लो, इनफैक्ट आने वाले टाइम में कभी भी तुम्हें फ्रूट चाहिए हो मेरे गार्डन से, तुम्हें ओपन इन्विटेशन है, तुम कभी भी आके खा सकते हो गुआवास मेरे गार्डन से। However, this general generous offer was accompanied by the Mali's face. तो अब बड़ी मजाकिया बात है कि ये जो जनरस, बहुत प्यार भरा काइंड ऑफर दिया था हमें लियाकत अली में, इस ऑफर के साथ हमें अकम्पनीड, साथ में और क्या मिला, साथ में हमने क्या देखा, उनके माली का चेहरा जो गुस्से में आया था पनिशमेंट दिलवाने के लिए, और वहां तो उसने देखा कि इस मेरे मास्टर ने तो इन बच्चों को और परमिशन दे दी कि आओ भाई गुआवा खाओ। Which was so horrifying and revengeful that we never went near the garden again. तो कहती है जब हमने वो माली का चेहरा देखा तो काफ़ी हॉरिफाइंग, काफ़ी फ्राइटनिंग, डरावना चेहरा था और रिवेंजफुल दिखा, यानी कि उसको ऐसा लग रहा था कि आए ये बच्चे, अब मैं उनसे रिवेंज लूंगा, यानी बदला लूंगा। तो कहती है हम डर गए, इसलिए हम दोबारा कभी भी उनके गार्डन में गए ही नहीं। It was one of my first lessons in the games that politicians play. तो कहती है ये मेरी लाइफ का सबसे फर्स्ट, सबसे पहला लेसन सीख सीखी मैंने जो पॉलिटिशियंस खेलते हैं और जो गेम्स खेलते हैं। यानी पॉलिटिशियंस ऑब्वियसली कुछ ना कुछ, मतलब हम इस बारे में ज़्यादा नहीं बात करेंगे, बट पॉलिटिशियंस ऑब्वियसली कुछ ना कुछ तिगड़म करते हैं और अपना काम निकालते हैं। तो कहती है कि ये पहला मैंने पॉलिटिक्स की फील्ड में एक पार्ट अपनी लाइफ में पढ़ा कि, कि कैसे लोग पॉलिटिक्स खेलते हैं, कि मतलब हाँ भी बोल दिया हमें कि आना तुम गुआवास पिक करना, और दूसरी तरफ माली ने चेहरा बना दिया तो हम जा भी नहीं पाए। यस, डबल गेम खेला। सो, कहती है ये मेरी लाइफ का पहला पार्ट था जो मैंने पॉलिटिक्स की फील्ड में खेला था या मैंने सीखा था। Father would now have to move to wherever army constructions was required. तो वो अपने फादर के लिए बताती हैं कि फादर को अब हर वो जगह मूव करना पड़ता था जहाँ पे आर्मी वालों के लिए कंस्ट्रक्शन रिक्वायर होता था, यानी ज़रूरत रहती थी। जहाँ भी आर्मी के मिलिट्री कैंप्स वगैरह बनने थे, मेरे फादर को उस उस जगह पे बुलवा लिया रहता था, बुलवा दिया जाता था और मेरे फादर ट्रैवल ही करते रहते थे।
Therefore, when I was nine years old, the decision was made to send me to boarding school. तो कहती है जब मैं नौ साल की हुई तो मेरे फादर और मेरे मदर ने डिसीजन लिया कि मुझे बोर्डिंग स्कूल भेज देते हैं, क्योंकि फादर इतना ज़्यादा ट्रैवल कर रहे हैं और फिर उस वजह से पूरी फैमिली को भी हर जगह माइग्रेट करना पड़ रहा है। तो डिसाइड किया कि चलो कुमुदिनी को कहाँ भेजने, boarding school. After a lot of arguments, advice, consideration and research on the part of my parents, I was packed off to the Queen Mary's College, which was a school in Lahore at the time in India. तो कह रही हैं वो कि बहुत ज़्यादा आर्ग्यूमेंट्स, बहसबाजी हुई मेरे माँ बाप के बीच में, उन्होंने लोगों से एडवाइस लिए, कंसिडरेशंस किए, कंसिडर किया प्रॉब्लम्स को और सिचुएशंस को, बहुत रिसर्च करी एक अच्छे बोर्डिंग स्कूल की, और फाइनली मेरे पेरेंट्स ने ये सब करने के बाद मुझे पैक ऑफ कर दिया, यानी भेज दिया कहाँ, क्वीन मैरीज कॉलेज भेज दिया। अब नाम कॉलेज है लेकिन एक्चुअली में ये क्या था, एक स्कूल था, और ये कहाँ पर था, लाहौर में। उस ज़माने की स्टोरी है ये, जब मतलब ये जब कुमुदिनी नाइन इयर्स की थी और ये उनकी लाइफ में इंसिडेंट्स हुआ, तो लाहौर में जो ये स्कूल था उस टाइम इंडिया का ही पार्ट था, क्योंकि भारत और पाकिस्तान का विभाजन यानी कि सेपरेशन नहीं हुआ था उस वक्त। तो ये उस स्कूल में इनको बोर्डिंग स्कूल में भेज दिया उनके पेरेंट्स ने। I had not known a day away from home. कहती है मैंने डे अवे यानी एक भी दिन कभी भी अपने घर से दूर मैंने कभी नहीं बिताया था। But the idea of living with a lot of girls of my age and studying in a fancy school was both exciting and worrisome. कहती पर जब मुझे पता चला कि बहुत सारी लड़कियों के साथ मुझे वहाँ पे पढ़ने को मिलेगा, सब मेरी एज की होंगी, और वो एक फैंसी स्कूल यानी कि क्वीन मेरीज कॉलेज जो था बहुत हाई फाई स्कूल था, गर्ल्स स्कूल था, तो ये सब चीज़ें देख के काफ़ी मुझे एक्साइटिंग भी लग रहा था और वरीसम यानी टेंशन भी होती थी कि मैं कैसे घर से दूर रहूँगी। As curiosity was mixed with sadness. अब ये फीलिंग उनको क्यों होती थी एक्साइटमेंट की और वरीसम की, क्योंकि वो काफ़ी क्यूरियोसिटी से भरी रहती थी, यानी उनको हमेशा जानने की इच्छा रहती थी कि अब आगे क्या होगा, क्या नया होगा इस स्कूल में, और ये उनकी जो मिक्स्ड फीलिंग थी वो कहीं ना कहीं उनको सैडनेस उनमें क्रिएट हो जाती थी, यानी वो दुख से भर जाती थी कि अरे मैं घर से इतनी दूर और नई जगह, all these things. No more shuffling to and from class, no more overbearing Guruji. अब ये चीज़ सोच रही है कुमुदिनी कि भैया चलो अच्छा है, अब मैं अगर जा रही हूँ बोर्डिंग स्कूल तो अब मुझे shuffling to and fro from class नहीं करना पड़ेगा। कौन सी क्लास? डांस क्लास, क्योंकि कुमुदिनी को तो डांस पसंद नहीं था, उसकी मम्मी ज़बरदस्ती उसको डांस क्लास भेजती थी। तो वो सोची कि चलो अच्छा है, अब मुझे टू एंड फ्रॉम यानी कि अब मुझे इतनी लंबी जर्नी करके डांस क्लास तक और डांस क्लास से वापस अब मुझे नहीं आना पड़ेगा, और अब मुझे ओवर बेयरिंग गुरु जी जो मेरे डांस सिखाते थे, ओवर बेयरिंग यानी डोमिनेट करते थे, जो उनको हमेशा बोलते थे ऐसे नहीं ऐसे करो, वैसे नहीं वैसे करो, तो कहती है इस तरीके के ओवर बेयरिंग गुरु जी और ये टायरिंग डांस क्लासेस अब मुझे नहीं जाना पड़ेगा, क्योंकि अब मैं कहाँ जा रही हूँ, मैं जा रही हूँ बोर्डिंग स्कूल। तो बहुत खुश हो गई कुमुदिनी।
नो सच लक, तो कहती है लेकिन ऐसी किस्मत कहाँ थी मेरी, ऐसा लक था कहाँ मेरा। मेरी माँ ने तो मुझे क्या किया, पीछे पीछे डांस टीचर को भी भेज दिया मेरे। Mother sent a dance teacher Radhelal Mishra, Sundar Prasad nephew along with me. कहती है कि मेरी माँ ने तो वहाँ भी बोर्डिंग स्कूल में भी डांस टीचर को मेरे पीछे पीछे भेज दिया। और कौन सा डांस टीचर भेजा? राधेलाल मिश्रा को भेजा। ये कौन थे? सुंदर प्रसाद जो एक डांसर थे, उनके नेफ्यू यानी भांजे थे, उनको मेरे साथ भेज दिया डांस सिखाने के लिए। She hired a small apartment for him in Lahore and arranged a schedule for my lessons. तो उन्होंने यहाँ तक कि उनकी मदर इस हद तक चली गई कि उन्होंने लाहौर में एक अपार्टमेंट हायर कर लिया, यानी एक अपार्टमेंट रेंट पे ले लिया और बोला कि भाई जो ये राधे राधेलाल मिश्रा है डांस टीचर, ये वहीं रहेंगे, और स्केड्यूल कर दिया मेरे लेसन्स को, यानी कि इतनी देर बाद स्कूल ख़त्म होने के बाद तुम यहाँ पे इतनी देर के लिए डांस क्लास में जाओगी राधेलाल मिश्रा से सीखने। Despite her belief that I was born to dance, I didn't enjoy dance classes. तो कहती है मेरी माँ का ये यकीन था कि भाई I was born to dance, मैं डांस करने के लिए पैदा हुई हूँ, लेकिन I didn't didn't मैं डांस क्लासेस को कभी भी इंजॉय नहीं करती थी। Quite frankly they were no fun. और वो कुमुदिनी कहती है अगर मैं फ्रैंकली बताऊं तो dance classes were no fun, कोई मज़ा कोई फन नहीं आता था मुझे उसमें। I felt as if nothing progressed. तो कहती है डांस सीखने के बाद मुझे लगता था कुछ प्रोग्रेस ही नहीं हो रही मेरी लाइफ में। That I was just doing what my guru ordered. उसको लगने लगा कि जो मेरे डांस के गुरु हैं, जो भी मुझे ऑर्डर करते थे, बस ऐसा लग रहा है कि मैं वही वही कर रही हूँ, मेरी लाइफ में कोई प्रोग्रेस नहीं हो रही। I was always a curious child and I wanted to know and understand what I was doing. तो कुमुदिनी कहती कि मैं बहुत क्यूरियस बच्ची थी हमेशा से, यानी कि मुझे हमेशा हर चीज़ जाननी थी कि ऐसा क्यों हो रहा है, अच्छा ऐसा हो रहा है तो ऐसा क्यों हो रहा है फिर। तो मुझे ये चीज़ जाननी थी कि क्यों हो रहा है मेरी लाइफ में ये सब, और अंडरस्टैंड करना था, मुझे समझना था कि व्हाट आई वाज डूइंग, मैं कर क्या रही हूँ अपनी लाइफ में, डांस में क्या करने चाहती हूँ मैं। Why was I gyrating in this way? Gyrating का मतलब क्या होता है? Rotating in a circular motion as in Kathak. गोल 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 कथक डांसर जैसे गोल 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 चक्कर लगाती है ना, उनको बोलते हैं जायरेटिंग करना। तो ये भी वो सीखती थी गोल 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 कथक में। तो वो सोचने लगी कि मैं इस तरीके से जायरेट यानी गोल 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 इस डांस में चक्कर क्यों लगा रही हूँ, क्या प्रोग्रेस हो रही है मेरी इसमें। But my teacher could not और would not explain it to me. पर ये जो मेरे टीचर मेरे गुरु थे वो मुझे कभी एक्सप्लेन ही नहीं करते थे कि मैं ये क्यों और काय के लिए कर रही हूँ इतना dance. I was envious of other girls who were playing tennis and basketball while I was doing this thing called Kathak. Envious यानी जेलस। तो कहती है मैं बहुत जेलस और बहुत गुस्सा होती थी दूसरी लड़कियों के ऊपर, क्योंकि जब मैं डांस सीख रही होती थी, ये कथक कर रही होती थी, तब वो लोग एंजॉय कर रही होती थी, मज़े कर रही होती थी, टेनिस खेल रही होती थी, बास्केटबॉल खेल रही होती थी, तो मुझे उनसे जेलसी होती थी कि मैं क्यों नहीं खेल पा रही हूँ, मुझे क्यों ये कथक करवा रही है मेरी मम्मी।
My mother convinced the principal, a Britisher, that to dance was a form of prayer and that she could not curb religious freedom. Curb का मतलब होता है कंट्रोल और होल्ड समथिंग, यानी आप किसी चीज़ को पकड़ के या रोक के नहीं रख सकते। तो कह रही है जब मैं, मैं जब जिस स्कूल में पढ़ती थी वहाँ की जो प्रिंसिपल थी वो एक ब्रिटिशर थी, फॉरेनर थी, तो उनको ये डांस कथक की इम्पोर्टेंस नहीं पता थी। तो भाई वो डांस क्लासेस के लिए जाती थी तो जाहिर सी बात है प्रिंसिपल को दिक्कत होती होगी। तो कहती मेरी मदर इस हद तक चली गई कि उन्होंने वो प्रिंसिपल को कन्विंस करने चली गई कि भाई डांस करना, नृत्य करना एक तरीके का it's a form of prayer, ये एक प्रेयर, एक पूजा का फॉर्म है, तो आप इस रिलीजियस फ्रीडम को, हमारे धार्मिक डांस को आप कर्ब नहीं कर सकती, मेरी बेटी को आप डांस करने से रोक नहीं सकती। Having spent several years in a school where most of our teachers were British, I have come to like their form of discipline. तो अब कुमुदिनी कहती हैं कि इतने साल इस स्कूल में बिताने के बाद, जहाँ मैक्सिमम टीचर्स हम लोगों की ब्रिटिश थी, यानी फॉरेनर थी, ब्रिटिशर्स थी, मैंने एक तरीके का ब्रिटिशर्स का जो डिसिप्लिन होता है वो सीख लिया था और ये मेरी लाइफ में बहुत काम आया। Discipline is one's daily routine और discipline in one's daily routine does bring discipline in thinking. तो ऑथर कहती हैं कि अगर आपने डिसिप्लिन को डेली रूटीन में अपना लिया तो यही डिसिप्लिन आपकी थिंकिंग, आपकी सोच, आपके विचारों में भी आ जाएगा। You began to place your thoughts in neat little piles the way you do your uniforms and shoes. तो वो कहती हैं कि जिस तरीके से स्कूल जाने के एक दिन पहले आप रात में अपनी यूनिफॉर्म्स और अपने शूज़ को अच्छे से पाइल अप करके सेट करके रखते हो, ये एक डिसिप्लिन का पार्ट है। उसी तरीके से आप अपने थॉट्स को भी, अपने विचारों को भी सही जगह पे यूज़ करना, डिसिप्लिन में यूज़ करना सीख जाते हो अगर आपको डिसिप्लिन की आदत हो जाती है। और यही डिसिप्लिन वो इस स्कूल से सीखी थी। It was 3 weeks before the final school examinations, matriculation at that time, when my life changed dramatically. तो मैट्रिकुलेशन का मतलब क्या होता है भाई? मैट्रिक में आना बोलते थे उस ज़माने में, यानी टू पास क्लास टेंथ। अगर आपने 10वीं पास कर दिए तो आप मैट्रिक में आ गए, यानी मैट्रिकुलेशन हो गई आपकी। तो कहती है अभी मेरे फाइनल एग्जाम होने थे स्कूल में और उसके 3 वीक्स बिफोर, 3 हफ्ते पहले मेरी लाइफ में ऐसी एक चीज़ हुई कि मेरी लाइफ ड्रामेटिकली चेंज हो गई, यानी समथिंग मेरी लाइफ में बहुत बिग चीज़ हो गई थी। I was called to the principal's office. What had I done? The only reason was, uh, one was called to Miss Cox's office was because of some infraction. तो सडनली क्या हुआ, एग्जाम के 3 हफ्ते पहले इसको प्रिंसिपल ने अपने ऑफिस ने बुलवाया। ये सोचने लगी व्हाट हैव आई डन, मैंने क्या किया यार, मुझे क्यों बुलवा रही है? क्योंकि एक ही रीज़न होता है कि आपको मिस कॉक्स के ऑफिस, मिस को, मिस कॉक्स कौन थी, इनकी प्रिंसिपल का नाम है ये, तो अगर आपको मिस कॉक्स के ऑफिस में बुलवाया गया है, यानी प्रिंसिपल के ऑफिस में बुलवाया गया है, तो इसका एक ही रीज़न था कि आपने कुछ ना कुछ इनफ्रैक्शन किया है, यानी आपने कुछ अतिक्रमण करा है या फिर आपने कोई लॉ या स्कूल का रूल ब्रेक किया यानी तोड़ा है, तभी आपको प्रिंसिपल बुलवाती है। फिर वो सोची पर मैंने तो कुछ नहीं किया, मुझे क्यों बुलवा रहे हैं। While she was a kind and diplomatic person, she was also strict and firm. तो कहती है कि जो मिक्स, मिस कॉक्स थी वो काफ़ी काइंड और काफ़ी डिप्लोमेटिक पर्सन थी, यानी एक पर्टिकुलर चीज़ नहीं बोलती थी, यानी डिप्लोमेटिक आंसर देती थी हर चीज़ का कि हाँ ये भी ठीक है, ये भी कर सकते हो, ये भी कर लो, दोनों ही ठीक है, इस तरीके की पर्सन थी। लेकिन साथ ही साथ वो काफ़ी स्ट्रिक्ट और फर्म यानी दृढ़, दृढ़ता रखने वाली प्रिंसिपल थी। When I myself became a teacher, I was influenced by her demeanor. तो कहती जब बाद में जाके फ्यूचर में मैं डांस टीचर बनी तो मैंने उन्हीं से इन्फ्लुएंस हुई थी मैं अपनी प्रिंसिपल से कि वो काइंड तो थी लेकिन साथ ही साथ स्ट्रिक्ट भी थी, दृढ़ थी अपनी चीज़ों को लेके। तो कहती है उनका डिमीनर मैंने फॉलो किया, डिमीनर यानी बिहेवियर, उनका ये बिहेवियर और जिस तरीके से वो स्कूल को चलाती थी डिसिप्लिन से, वही चीज़ जब मैं एक टीचर यानी डांस टीचर बनी तो मैंने भी फॉलो किया। अब वापस आते हैं अपनी स्टोरी पे कि भाई क्यों बुलवाया गया था कुमुदिनी को प्रिंसिपल के office. As I approached the office I wondered, did I forget to put away the tennis rackets after morning play? Did I forget to lock the door of the dormitory? Dormitory का मतलब क्या होता है? हॉस्टल का कमरा, हॉस्टल के कमरा। तो वो सोच रही थी कि जैसे ही मैं ऑफिस के बाहर पहुंची, आई वंडर्ड, मैं हैरान हो रही थी और सोच रही थी कि कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं सुबह मॉर्निंग में गेम्स खेलने के बाद टेनिस के रैकेट जमाना भूल गई हूँ और इस वजह से मुझे बुलवाया, या कहीं ऐसा तो नहीं कि मैं डॉर्मेट्री अपने हॉस्टल का कमरा लॉक करना भूल गई हूँ और शायद इन गलतियों की वजह से कहीं ऐसा तो नहीं कि मुझे, अ, प्रिंसिपल बुला रही है। May I come in madam, I asked quietly. Kumudini ने प्रिंसिपल से पूछा, मैम क्या मैं अंदर आऊँ आपके ऑफिस के? Yes do come in child, हाँ बेटा अंदर आओ। She answered with a voice full of such kindness that it made me suspicious. और बोलने लगी कि उन्होंने ये जो जवाब दिया कि यस बेटा अंदर आओ, इतने काइंडनेस, ऐसी वॉइस, इतनी काइंडनेस से उन्होंने मुझे ये जवाब दिया कि मैं सस्पिशियस हो गई, यानी मेरे अंदर सस्पिशन भर गया, अचरज भर गया कि अरे यार ये इतने प्यार से कैसे बात कर रही है यार मुझसे। You have to go home. तो क्या बोला प्रिंसिपल ने, तुम्हें घर जाना होगा Kumudini. But why, I have to study for my exam. वो कहती क्यों, अभी तीन हफ्ते बाद एग्जाम है, मुझे तो अपने एग्जाम के लिए पढ़ना है भाई। Your father called to say that your mother is sick and he would like you to visit her. तो प्रिंसिपल कहती है तुम्हारे फादर ने कॉल किया कि तुम्हारी मदर सिक है यानी बहुत बीमार है, इसीलिए तुमको घर जाना होगा। During the walk back from Miss Cox's office to my classroom, I was overwhelmed with the feelings of confusion, a state of mind I had never completely got over. तो कहती है ये बात सुनने के बाद जब मैं मिस कॉक्स के ऑफिस से बाहर निकली और अपने क्लासरूम की तरफ जाने लगी तो मैं बहुत ओवरवेल्म्ड हो गई थी अपनी कुछ फीलिंग्स ऑफ कंफ्यूजन से।
यानी मैं ऐसा लग रहा था कंफ्यूजन और इन सबसे भर गई हूँ, ओवरवेलम हो गई हूँ, और मेरा स्टेट ऑफ माइंड ऐसा हो गया था उस वक्त कि इतना कंफ्यूजन भर गया था मेरे दिमाग में कि I have never completely got over, यानी आज तक मैं उस कंफ्यूजन से बाहर ही नहीं निकल पाई हूँ। कहीं ना कहीं आज भी जब मैं डांस सिखाती हूँ या कुछ नया डांस नंबर बनाती हूँ तो मेरे माइंड में कहीं ना कहीं कुछ ही तरीके का कंफ्यूजन रहता ही है। Even today when I want to create a new piece, the first theme that comes to my mind vibrates with confusion. वही चीज़ कि आज भी अगर मुझे कोई न्यू पीस, कोई नया डांस नंबर या कोई सॉन्ग या प्ले बनाना है तो पहली चीज़ जो मेरे माइंड में वाइब्रेट होती है वो होती है कन्फ्यूजन। मैं हमेशा कन्फ्यूजन से ही शुरुआत करती हूँ, यानी कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन बोले तो दुविधा इसके माइंड में रहती है। Mother was already dead when I arrived. तो क्या ड्रास्टिक चीज़ हुई थी इनकी लाइफ में कि जैसे ही ये घर पहुंची इसकी मदर ऑलरेडी डेड थी, यानी इसकी मदर की ऑलरेडी डेड डेथ हो चुकी थी। 36 hours and 3 train rides later, when I saw her motionless and colorless, I finally understood why I had been summoned home. Summoned मतलब कॉल्ड फॉर, बुलवाया गया। तो कहती है 36 घंटे की जर्नी करके जब, और 3 ट्रेन राइड्स, यानी मैंने कितनी ट्रेनें बदली, 3 ट्रेनें बदली इन 36 घंटों में, और फाइनली जब मैं घर पहुंची तो मैंने देखा कि मेरी मदर की ऑलरेडी डेथ हो गई थी। वो मोशनलेस थी, यानी उनके हाथ इस तरीके से पड़े हुए थे, उनमें कोई मूवमेंट नहीं था। कलरलेस, यानी उनका चेहरा बिल्कुल पेल हो गया था जैसे एक डेड बॉडी का होता है। और कहती है मैं फाइनली उस वक्त समझ गई कि मुझे क्यों समन करवाया गया, यानी मुझे घर क्यों बुलवाया गया है। I was 14 years old, मेरी उस टाइम 14 ईयर्स मेरी एज थी। The air was still and nobody looked at me. The air was still, यानी बिल्कुल हवा वहाँ की शांत थी और कोई मुझे देख भी नहीं रहा था क्योंकि सब इतना गम में भरे हुए थे। I did not know where to turn और what to do with my hands which hung loose from my body. तो कहती है मुझे समझ ही नहीं आ रहा था कि मैं कहाँ टर्न हूँ, कहाँ देखूँ, और मेरे हाथ बिल्कुल लूजली ऐसे रखे हुए थे, बिल्कुल पड़े हुए थे, जैसे मुझे समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूँ, क्योंकि she was in a shock. Then suddenly they clutched my stomach. अब ये दे क्या है? दे मतलब हैंड्स ऑफ कुमुदिनी। ये दे कौन है? कुमुदिनी के हाथ जो इस तरीके से हैंग पड़े हुए थे, लूजली हैंग थे, हैंग थे, उनके बारे में बात हो रही है कि फिर सडनली मेरे हाथ यूं हो गए एकदम इस तरीके से कुछ। क्यों हुए? क्योंकि she was feeling very hungry, वो भूख, भूखी थी। हंगर पैंग्स, उसको क्या हुआ? हंगर पैंग्स यानी कि ऐसे भूख के चूहे दौड़ने लगे जैसे उसके पेट में।
I hadn't eaten for three days and there were an emptiness I wanted to fill. तो कहती है मैंने ऑलमोस्ट तीन दिन से कुछ नहीं खाया था और मेरे पेट में कुछ एम्प्टीपन, कुछ खाली जैसा मुझे लग रहा था जो मुझे फिल करना था, यानी भूख लगी थी। I was afraid of appearing greedy, so I underplayed my emotions. Underplayed का मतलब क्या होता है? Behave in a controlled way, यानी आप एक ऐसे बिहेव करो कि जैसे आप कंट्रोल में हो। तो कहती है कि लोगों को लगता कि मैं बहुत ज़्यादा ग्रीडी हूँ कि भाई इसकी मदर की डेथ हो गई फिर भी खाना पीना मांग रही है, तो इसलिए मैंने क्या किया, अपने इमोशंस, भूख के जो इमोशंस है उसको दबा लिया, कंट्रोल कर लिया अपने अंदर। Though all kinds of yearning gnawed my insides. Yearning यानी here serious desire to eat something. कह रही है मेरे अंदर यर्निंग थी, यानी बहुत स्ट्रॉन्ग डिजायर थी कि मुझे कुछ खाना है, मुझे भूख लगी है। And those things gnawed my insides. Gnawed यानी बाइट समथिंग, अंदर ही अंदर चूहे जैसे काट रहे थे इनके इनसाइड, इनके पेट में कि मुझे खाना है। तो ये बेचारी उस वक्त एक दुविधा, एक किसी कन्फ्लिक्ट में आ गई कि यार एक तरफ बहुत भूख लगी, एक तरफ मदर की डेथ हो गई है, मदर की डेथ पर खाऊंगी तो लोग क्या बोलेंगे, अरे भाई खाना मांग रही है इतनी, तो बहुत ग्रीडी है। तो एक दुविधा में आ गई वो बेचारी, बहुत कॉन्फ्लिक्टिंग व्यूज उसके दिमाग में आने लगे। Even today I mistake the different kinds of hunger inside me and this is something that shows up in my work. तो आज भी जब कुमुदिनी इतनी बड़ी डांसर कोरियोग्राफर बन चुकी है, इनके अंदर डिफरेंट काइंड्स ऑफ हंगर है, यानी इनके अंदर आज भी भूख है कि मैं कुछ अच्छा काम करूं या कुछ अच्छा पीस, अच्छा डांस फॉर्म क्रिएट करूं, और यही चीज़ मेरे काम में हमेशा दिखाई देती है। It shows up in my work. The dangling arms find expression in my choreography. Dangling का मतलब हैंगिंग। तो कह रही है जो मेरी मदर के डेथ के टाइम मेरे जो आर्म्स इस वक्त डैंगलिंग हैंग हो रहे थे, वो आज की डेट में मेरी कोरियोग्राफी में एक एक्सप्रेशन बन गया है। यानी वो उस वक्त कंफ्यूज थी, दुविधा में थी या एक कॉन्फ्लिक्ट में थी कि मैं खाऊं या अपनी माँ की मौत पे रोऊं, एक कंफ्यूजन उसके, और इन सब चीज़ों की वजह से उसने अपनी फीलिंग्स को दबा दिया, अपनी भूख को अंदर ही अंदर दबा दिया। तो इन दुविधा और कॉन्फ्लिक्ट, तो ये दुविधा और जो कॉन्फ्लिक्ट है ये एक तरीके का प्ले या एक डांस पीस बनाया था। तो जो दुविधा है, जिसका मतलब इंग्लिश में कॉन्फ्लिक्ट होता है, ये एक तरीके का डांस पीस बनाया था, यानी कि एक प्ले बनाया था जिसका नाम ही दुविधा उसने रखा, कुमुदिनी ने। तो कह रही कि मेरे इस वाले डांस पीस में I examine the plight of a middle class woman who is chained to the traditions of Indian life. तो कहती है मैंने इस पूरे डांस में क्या दर्शाया, प्लाइट दिखाई मैंने, यानी एक डिफिकल्ट सिचुएशन दिखाई हिंदुस्तानी मिडिल क्लास वुमन की, जो इंडियन ट्रेडिशंस और रीति रिवाजों में चेन्ड यानी बंध के रह जाती है, वो दिखाया था उसने।
She is restricted to domestic circles, is forbidding from wearing sleeveless blouses. तो वो अपने डोमेस्टिक, अपने घरेलू मैटर्स में इतना ज़्यादा रिस्ट्रिक्ट, इतना ज़्यादा बंध चुकी है कि वो अपनी मन मर्जी का कुछ नहीं कर सकती। वो एक स्लीवलेस ब्लाउज तक नहीं पहन सकती अपनी मन मर्जी का। Must wear her hair in bun, और उसके बाल कभी खुले नहीं होने चाहिए, उसके बाल हमेशा बन यानी जूड़ा बंधा होना चाहिए। And must cater to her husband, cater मतलब to provide food and take care. और ये जो हिंदुस्तानी घरेलू मामलों में जकड़ी हुई जो मिडिल क्लास वुमन है, ये ऐसी होनी चाहिए जो अपने हस्बैंड को हमेशा खाना बना के खिलाए और उसकी हमेशा टेक केयर करे। तो ये सारी चीज़ें उसने दिखाई अपने प्ले में, जिसका नाम था दुविधा, या फिर जिसको इंग्लिश में हम कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं। Yet, from a small window, she sees the newspaper man waving images of a woman with a bold streak of white in her short hair, who wears sleeveless blouses and surrounded by men who listen to her intently, is widowed but wears colorful saris. Intently का मतलब क्या होता है? सीरियसली, ध्यान से। तो कहती है कि ये जो इंडियन वुमन है, ये इतनी ज़्यादा घरेलू प्रॉब्लम्स में बेचारी परेशान है, एक द, अपनी फीलिंग्स को उसने दबा के रखा है अंदर ही अंदर, लेकिन येट फिर भी जब वो अपने घर की छोटी सी खिड़की के बाहर देखती है तो वो देखती है एक न्यूज़पेपर मैन जो है एक न्यूज़पेपर वेव कर रहा है, यानी इस तरीके इस तरीके से हिला रहा है, और उस न्यूज़पेपर में एक दूसरी औरत की फोटो है जो एग्जैक्टली उसकी ऑपोजिट है। जहां इसको जूड़ा बना के रखना पड़ता है, उस न्यूज़पेपर में जिस औरत की फोटो है उसके शॉर्ट हेयर है और एक बोल्ड स्ट्रीक ऑफ वाइट है, यानी कि एक इतना पैच वाइट कलर का करा हुआ है इस तरीके से, जैसे कि हमारी first Indian prime minister Indira Gandhi ji का इसमें वर्णन किया है, यानी इसमें डिस्क्रिप्शन बताया कि जो न्यूज़पेपर में फोटो थी वो पीएम ऑफ इंडिया की फोटो थी, वो बिल्कुल उसके ऑपोजिट थी, शॉर्ट हेयर थी, उन्होंने बाल एक स्ट्राइप स्ट्रीक कलर करके रखा था वाइट कलर का। वो स्लीवलेस ब्लाउज नहीं पहन पाती है, लेकिन उस तरफ ये जो लेडी है ये स्लीवलेस ब्लाउज भी पहन सकती है। इस लेडी के आसपास सिर्फ इसका हस्बैंड होना चाहिए, लेकिन इस लेडी के आसपास बहुत सारे मेन हैं जो उसकी बात इंटेंटली सीरियसली सुनते हैं, जो ये ऑर्डर देती हैं वो सारे वो ऑर्डर्स सुनते हैं। और इस तरफ ये अपने हस्बैंड की एक दासी बन के रह गई है, उसका आ, उसी उसी की बातें मानती है, लेकिन ये ऑर्डर दे रही है सारे आदमियों को। इस विडोड, ये विडोड है यानी इनके हस्बैंड की डेथ हो चुकी है, बट स्टिल ये कलरफुल साड़ी पहनती है। और इंडियन वुमन अगर उसके हस्बैंड की डेथ हो जाती है तो उसको वाइट साड़ी पहनने को देते हैं, तैयार नहीं हो सकती वो बेचारी। Moreover she commands the country with millions of people. Also ये जो हिंदुस्तानी औरत है ये घर में सब इसको दबाते हैं, और ये औरत जो है पूरे हिंदुस्तान को डोमिनेट करती है, दबाती है और अपने ऑर्डर्स देती है, कमांड देती है मिलियंस ऑफ पीपल को अपनी कंट्री में।
Yet, while the woman looking out of the window is intrigued by this image, she experiences conflicting emotions. Intrigued का मतलब क्या होता है? To arise curiosity in something. तो ये जो वुमन है, ये जो इंडियन वुमन है, जब अपनी खिड़की के बाहर न्यूज़पेपर में मैन को एक न्यूज़पेपर हिलाते हुए देखती है और देखती है इंदिरा गांधी की फोटो है, तो ये बेचारी इंट्रीग्ड है, यानी क्यूरियस हो गई है, जानने के लिए इच्छुक है कि ऐसा क्यों। एक तरफ मैं एक हिंदुस्तानी औरत जो घर में दबके रह गई है, एक तरफ ये हिंदुस्तानी औरत जो पूरी दुनिया को चला रही है। तो इतना ज़्यादा कंफ्लिक्टिंग इमोशंस आते हैं इस बेचारी इंडियन वुमन के माइंड में कि पूछो मत। यानी इसको समझ नहीं आ रहा कि इतना ज़्यादा अलग हम दोनों क्यों चल रहे हैं। वो भी औरत है हिंदुस्तानी, मैं भी औरत हूँ हिंदुस्तानी, लेकिन मेरा एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग, इसका एनवायरनमेंट बिल्कुल अलग। The character in Duvidha is torn between two lives. तो ये जो कैरेक्टर है, इंडियन वुमन का जो कैरेक्टर है, दुविधा नाम के कुमुदिनी के प्ले, डांस प्ले में, ये टोन है, ये बेचारी एक तरीके से, ये जो हिंदुस्तानी औरत है चिर गई है बीच में से दो लाइव्स, दो जिंदगियों के बीच में। She feels an emptiness within her but is not sure what is in hungry for. ये औरत जो हिंदुस्तानी औरत है, कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर भूखी है, एम्प्टी है, खाली है, इसके अंदर, इसके अंदर खालीपन है, लेकिन इसको पता नहीं है कि ये जो खालीपन है, जो भूख है मेरे अंदर, वो किस चीज़ की है। What kind of life she wants. ये बेचारी बोल ही नहीं पा रही कि किस तरीके की लाइफ ये जीना चाहती है, क्योंकि घर और हस्बैंड और फैमिली और बच्चों के प्रेशर में बेचारी दब के रह गई है। This is something I have felt often. अब कुमुदिनी कहती है यही एक चीज़ है जो मैंने भी अपनी लाइफ में फील करी है। Yet now that I have so much behind me, I am more certain of where to place my hands. पर कहती पर आज मेरी लाइफ में there is so much behind me, मैंने अपनी लाइफ में पीछे बहुत कुछ छोड़ आई, मैं बहुत कुछ मैंने भी इस तरीके से फील किया अपनी लाइफ में, but I am more certain. Certain यानी आप किसी चीज़ को लेके श्योर हो, of where to place my hands. तो अब ये इस पॉइंट ऑफ टाइम पे लाइफ में कुमुदिनी अब जब बड़ी हो गई है, इतनी बड़ी फेमस कोरियोग्राफर डांसर बन गई, तो कहती है मुझे पता है, मैं सर्टन हूँ, मैं श्योर हूँ where to place my hands, यानी कि कहाँ पे क्या बोलना है, कहाँ पे क्या करना है, where to place my hand यानी कहाँ क्या करना है, किस डांस फॉर्म में क्या दिखाना है, कहाँ पे डिसिप्लिन शो करना है, अपना एटीट्यूड, कैरेक्टर, बिहेवियर कैसे कहाँ दिखाना है सिचुएशन के हिसाब से। कहती है मुझे अब सब पता है क्योंकि मैंने भी यही सब चीज़ फील करी अपनी लाइफ में। My exams yielded surprisingly good results. अब ये माई एग्जाम्स कौन है, कौन बोल रहा है कि मेरे एग्जाम से? खुद जो हमारी राइटर और नरेटर हैं इस ऐसे की, जिनका नाम है कुमुदिनी लाखिया, वो कह रही हैं कि जो मेरे एग्जाम्स हुए यील्डेड सरप्राइजिंगली गुड रिजल्ट्स। तो इनके एग्जाम के तीन हफ्ते पहले इनकी मॉम की डेथ हो गई थी, लेकिन फिर भी, फिर भी इन्होंने मैनेज किया, एग्जाम्स दिए और कहती हैं कि मतलब सरप्राइज की बात है, मेरे एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स आ गए मेरे। सो नाउ व्हाट, कहती है अब एग्जाम में अच्छे मार्क्स आ गए, अब क्या करूं, where do I go from here, अब यहाँ से कहाँ जाऊँ, यानी कौन सा रास्ता चुनूँ अपनी लाइफ का।
This question has cropped up throughout my life. तो कुमुदिनी कहती है कि ये जो क्वेश्चन है where do I go from here, यानी इस पॉइंट पे मैं आ गई जहाँ मैं आना चाहती थी, अब यहाँ से आगे अपना रास्ता कैसे चुनूँ, अब कहाँ जाऊँ। तो कहती है थ्रू आउट द लाइफ, मेरी पूरी लाइफ, चाहे आज मैं डांस सिखा रही हूँ, इतनी बड़ी कोरियोग्राफर बन गई हूँ, तब भी ये क्वेश्चन हमेशा मेरे माइंड में आता है। And many years later took shape in my composition Atah Kim. तो कहती है जैसे पहले एक दुविधा नाम का कॉम्पोजिशन, एक प्ले सॉन्ग या, अ, डांस पीस बनाया था इसने, दूसरा इसने बनाया था अताह किम नाम का एक डांस पीस, एक प्ले जैसा। तो कहती है यही चीज़ कई सालों बाद शेप ली, यानी कि एक तरीके से मैंने इसको बनाया अपने प्ले अता किम में कि लाइफ में जब आपको जहाँ पहुँचना है वहाँ पहुँच जाते हो ना, उसके बाद आपको डिसाइड करना पड़ता है कि आप कहाँ जाओ, बहुत सारे रोड है आपके सामने, पाथ है, कौन सा चूज करना है। ये बहुत एक डिफिकल्ट क्वेश्चन है। It's funny how we store our experiences in our brains as if we are pre recorded cassettes. तो कहती है ये बहुत फनी, बहुत मजाक की हंसा, हंसा, हंसमुख बात है ये कि कैसे हम अपने लाइफ के एक्सपीरियंसेस, जो भी अनुभव हमने लिए, वो अपने ब्रेन में, अपने दिमाग में स्टोर करके रख लेते हैं, जैसे कि कोई प्री रिकॉर्डेड कैसेट है, और बाद में इस कैसेट को प्ले कर देते हैं कभी भी फ्यूचर इन लाइफ। इस लाइन का मतलब ये कि कैसे मैंने अपनी लाइफ में ये क्वेश्चंस देखा कि अब मैंने पास हो गई एग्जाम में, अब यहाँ से कहाँ जाऊँ, और हमेशा कंफ्यूजन रहती थी मेरी लाइफ में कि अब ये जहाँ मुझे पहुँचना था वहाँ मैं पहुँच गई, अब आगे अपनी लाइफ में कैसे जाऊँ। तो इस चीज़ को रिकॉर्ड कर लिया उसने दिमाग में, और अपने इतने सालों बाद अता किम नाम का इसने सॉन्ग कंपोज किया, डांस कंपोज किया और उसमें इस चीज़ को यूज़ किया एक प्री रिकॉर्डेड कैसेट की तरह। The right cassette seems to fall into place when you least expect it to. आपके दिमाग में कई सारे एक्सपीरियंसेस रिकॉर्ड हुए हैं एक प्री रिकॉर्डेड कैसेट की तरह। जो सही कैसेट है, जो सही एक्सपीरियंस है आपकी लाइफ का, it will fall into place when you least expected. वो बिल्कुल सही जगह पे कहीं पे आके लाइफ में आपको हिट करेगा, वो भी तब जब आपने एक्सपेक्ट भी नहीं किया हो कि अरे ये चीज़ तो मैंने कभी सोची थी, अभी हो गई ऐसे। Upon finishing school, I was at a crossroad and the path ahead was not clear to me. तो कहती जैसे ही मैंने स्कूल ख़त्म किया, एग्जाम में पास हो गई, मैं क्रॉस रोड पे आ गई, यानी मैं सपोज मान लो यहाँ खड़ी हूँ और मेरे सामने ये भी एक रास्ता, ये भी रास्ता, ये भी रास्ता, एक क्रॉस रोड पे आ गई कि मैं कहाँ जाऊँ, इस रास्ते जाऊँ, इस रास्ते जाऊँ, इस रास्ते, तो एक कन्फ्यूजन पॉइंट पे आ गई कि मैं अहेड यानी आगे कहाँ जाऊँ, ये चीज़ मेरी लाइफ में मुझे क्लियर नहीं थी। I had lots of idea about what I wanted to do with my life and dance was not always the priority. कहती है मेरे लाइफ में मेरे को बहुत सारी चीज़ें थी कि मुझे क्या करना है, लेकिन डांस कभी मेरी प्रायोरिटी नहीं थी, यानी पहली चीज़ नहीं थी कि हाँ मुझे तो डांस ही करना है। डांस करना था बट कभी मतलब ऐसी कोई टॉप लिस्ट में नहीं था, हाँ ठीक है कुछ नहीं तो ठीक है डांस, वैसा था।
I was driven and that partly stems from the fact that I had a relatively subdued childhood. Driven का मतलब क्या होता है? Controlled by a specified person. कहती है मेरे बचपना हमेशा ड्रिवन रहा है, मुझे किसी न किसी ने कंट्रोल किया है, या तो मेरी मॉम ने कि भाई नहीं तो तुम्हें तो डांस करना पड़ेगा, या मेरे गुरुजी ने कि नहीं ये स्टेप ऐसे नहीं ऐसे। और मेरा जो चाइल्डहुड है वो हमेशा सबड्यूड रहा है, यानी क्वाइट एंड डिप्रेस्ड। इनकी मॉम की डेथ हो गई, इनको हमेशा वो करना पड़ा जो मॉम ने कहा, इनको वही करना पड़ा जो गुरुजी ने कहा, कभी भी अपने मन की बेचारी नहीं कर पाई। तो मेरा तो कहती है मेरा बचपन हमेशा इस तरीके का रहा है, बिल्कुल दबा हुआ बचपन, मैं खुल के नहीं जी पाई कभी। I was enveloped by a great mist of protection. I wanted to emerge from that mist and discover myself. Mist का मतलब क्या होता है? धुंध, फॉग। एनवेलप्ड मतलब वो कहती है मैं एनवेलप्ड थी, यानी मुझे कवर किया हुआ था प्रोटेक्शन ने, यानी कहीं ना कहीं मुझे कभी मेरी माँ प्रोटेक्ट कर रही है, कभी स्कूल की टीचर्स बोर्डिंग स्कूल में प्रोटेक्ट कर रहे हैं, कभी फादर, कभी गुरुजी, कोई ना कोई मुझे हमेशा प्रोटेक्ट किया हुआ और ऐसा लगता है कि मैं बीच में हूँ और मेरे आसपास धुंध है प्रोटेक्शन की, कि सबने मुझे प्रोटेक्ट करके रखा और इस धुंध से मैं कभी इमर्ज ही नहीं हो पाई, यानी कम आउट, मैं कभी बाहर ही नहीं निकल पाई। और मुझे ये चीज़ करनी है, वो बोली कि मुझे इस मिस्ट, इस धुंध के बाहर आना है और अपने आप को डिस्कवर करना है कि आखिर कमु-, कुमुदिनी कौन है, मैं कौन हूँ, क्या कर सकती हूँ, मुझे अपने आप को डिस्कवर करना था। In a particular I wanted to feel powerful. कहती है अगर मैं सही मायनों में बात करूँ तो मुझे सिर्फ पावरफुल फील करना था, control a large group of people, और मुझे बहुत सारे लोगों को कंट्रोल करना था। एग्जैक्टली किसकी तरह? इंदिरा गांधी की तरह। इन अताकिम, अभी जो अताकिम नाम का जो डांस पीस इसने बनाया था, I address this desire for power and yet once you possess it what do you do with it. तो कहती है मेरे प्ले में मैंने यही चीज़ दर्शाई है, डिज़ायर फॉर पावर, कि पावर की भूख क्या होती है। And once you possess it, और एक बार ये पावर आपके पास आ जाएगी, what do you do with it, आप इस पावर का क्या करोगे। Once you reach your goal, एक बार अगर आप लाइफ में अपना गोल, अपने एम पर पहुंच गए, where do you go from there, और फिर यहाँ से कहाँ जाओगे भाई। जो पा-, प्राप्त करना था लाइफ में आपने प्राप्त कर लिया, आप कहाँ, अब क्या करना है बताओ। It's a question without an answer, but I believe the question must be answered. तो राइटर कहती है कि ये एक ऐसा सवाल है जिसका कोई जवाब नहीं है, लेकिन फिर भी मुझे यकीन है कि हमें ये क्वेश्चन बार-बार खुद से या दूसरों से पूछना चाहिए कि जो लाइफ में अचीव कर लिया आपने कर लिया जो आपको करना था, अब यहाँ से कहाँ जाओगे, अब कौन सी नई इच्छा आएगी आपके अंदर।
At the age of 15 I had many options. कहती जब मैं 15 साल की थी मेरे लाइफ में मेरे को बहुत ऑप्शंस मिले कि मुझे क्या करना चाहिए। I would have been easy enough to join a college for a bachelor's और मास्टर्स डिग्री इन साइकोलॉजी और english literature. तो कहती है कि मेरे लिए बहुत ईजी रहता अगर मैं ईजी था कि मैं कोई बैचलर डिग्री या मास्टर डिग्री ज्वाइन कर लूँ साइकोलॉजी के सब्जेक्ट में या फिर english literature साहित्य में। But everyone does that, you have to do something that is off beat, different from the done thing, my father said to me. कहती है मैं ये सब कर सकती थी साइकोलॉजी और लिटरेचर, लेकिन मेरे फादर ने मुझे क्या बोला कि ये सब तो सब कुछ ही, ये, ये, ये तो सभी लोग करते हैं कि मास्टर डिग्री कर दी, बैचलर डिग्री कर ली इंग्लिश में, साइकोलॉजी में, तुम्हें कुछ ऑफ बीट करना है, कुछ ऐसा जो बिल्कुल डिफरेंट, समथिंग डिफरेंट, कुछ डिफरेंट थिंग करनी जो कोई करता नहीं हो। So it was that I decided to attend an agriculture college in Naini Allahabad. तो उसने कहा अगर मुझे सबसे डिफरेंट करना है तो कहती है ठीक है, नैनी नाम की जगह में जो कि इलाहाबाद यूपी में, कहती है मैंने वहाँ पे क्या कॉलेज अटेंड किया, कौन सा, एग्रीकल्चर का कॉलेज, यानी फार्मिंग से रिलेटेड कॉलेज। अभी फार्मिंग, खाद, मिट्टी, कीटनाशक, इंसेक्टिसाइड्स, इन सब के बारे में पढ़ेगी। तो उसने वो कॉलेज ज्वाइन कर लिया 15 साल की एज में। There were 29 boys and I in a class of 30। कहती जिस क्लास में मैं थी उसमें 30 बच्चे थे, जिसमें 29 तो बॉयज़ ही थे और मैं एक अकेली लड़की, क्योंकि फार्मिंग यूजुअली लड़के करते हैं, लड़कियां नहीं। Having spent my school years in girls school, I knew little about the behaviour of boys. कहती मैंने तो गर्ल्स स्कूल से पढ़ाई करी है और अब एकदम मैं बॉयज़ की क्लास में आ गई हूँ, तो मुझे बॉयज़ के बिहेवियर के बारे में कुछ पता ही नहीं था। My brother was 7 years younger, so his friends were of no help. कहती है मेरा भाई सुरेश भी मुझसे 7 साल छोटा था, तो अगर मैं उससे कुछ या उस, उसके, अ, सुरेश के दोस्तों से कुछ एक्सपीरियंस लूँ बॉयज़ के बारे में, तो वो भी मेरे लिए किसी काम का नहीं था, क्योंकि मेरा भाई भी मुझसे 7 साल छोटा था। However, at the agriculture college, I got a taste of relations between boys and girls. कहती फिर भी जब मैंने एग्रीकल्चर कॉलेज ज्वाइन किया तो मुझे एक टेस्ट, एक नॉलेज मिला कि बॉयज़ एंड गर्ल्स के बीच का रिलेशनशिप्स, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, ये सब क्या होता है। कहती ये सब मुझे यहाँ आके पता चला। We had to travel for miles and fields on bicycles. कहती है स्कूल पहुंचने के लिए अपने घर से हमको माइल्स यानी मीलों चलना पड़ता था फील्ड्स में अपनी बाइसिकल्स, अपनी साइकिल्स पर स्कूल जाने के लिए। The boys deflated the tire of my bicycle so that they could walk back with me, resulting in miles and miles of worthless conversations about the latest film, songs, actors, none of which interested me. Deflated मतलब to take out air and empty the space, यानी हवा निकाल देना किसी में से। तो कहती है बड़ी मजाकिया बात है कि, कि जो मेरे क्लास में लड़के थे वो मेरी साइकिल की टायर में से हवा निकाल देते थे ताकि मैं घर साइकिल पे ना जाऊं, उनके साथ वॉक करती हुई जाऊं और फिर उनको मेरे साथ टाइम स्पेंड करने को मिल जाए कि चलो बात करने को मिल जाए। और माइल्स एंड माइल्स, मीलों और मीलों वो मेरे साथ वॉक करके घर तक चलते थे ताकि वो उनको मौका मिले मुझसे कॉन्वर्जेशन करने का, यानी बातचीत करने का फालतू की बातों पे, किसी भी फिल्म के गानों पर, एक्टर एक्ट्रेसेस के बारे में। और कहती है इनमें से कोई भी चीज़ interested me, which none interested me, none मतलब ये सारी चीज़ों में मुझे कभी इंटरेस्ट आया ही नहीं, मुझे इनकी बातें हमेशा फालतू लगती थी लड़कों की। Also I was fascinated by the professors, mostly American, who wore shorts because we worked in fields with clay, crops, manures and insecticides. कहती है मैं फैसिनेटेड किससे थी, किन चीज़ों से अट्रैक्टेड थी, हमारे प्रोफेसर से मैं तो अट्रैक्टेड थी जो पढ़ाते थे, और वो मोस्टली अमेरिकन प्रोफेसर्स थे, और वो क्या पहनते थे, शॉर्ट्स पहन के आते थे। क्यों? क्योंकि ये लोग एग्रीकल्चर कॉलेज में थे, तो वहाँ पे यूजुअली फील्ड, ज़मीन पे काम करना पड़ता था, क्ले से, क्रॉप्स यानी कि छोटे मोटे पेड़ पौधे, मैन्योर यानी खाद, इंसेक्टिसाइड यानी कीटनाशक, इसलिए हमारे अमेरिकन प्रोफेसर शॉर्ट्स पहनते थे। तो कहती है मैं तो उनको देख के अट्रैक्ट होती थी कि वाह यार क्या शॉर्ट्स पहनते हैं लोग। One day I also turned up in shorts and 58 eyes peering at my legs. Peering यानी स्टेयरिंग या लुकिंग या घूरना बोलते हैं। तो कहती है एक दिन मैं भी शॉर्ट्स पहन के आ गई और 58 आईज, इतनी आंखें जितने लोग वहाँ थे वो मेरे लेग्स को, मेरे पैरों को घूर घूर के देखने लग गए। My grandmother had always said that girls must wear, must never push their chests out और अनकवर देयर लेग्स। तो कहती है मेरी ग्रैंड मदर हमेशा कहती थी कि जो लड़कियां होती हैं या जो गर्ल्स होती हैं उनको कभी भी अपने चेस्ट आउट करके नहीं घूमना चाहिए, ना ही अपने पैरों को इस तरीके से अनकवर करके घूमना चाहिए, हमेशा कवर रह के ढक के रहना चाहिए। I now realise what she meant but couldn't accept it as valid. तो कहती है जब मैंने ये शॉर्ट्स पहन के स्कूल में आ गई थी तो तब मैंने रियलाइज़ किया कि एक्चुअली मेरी दादी माँ ऐसा क्यों बोलती थी, लेकिन अब भी मैं उनकी बात को, दादी की बात को वैलिड यानी सही नहीं मानती हूँ। What about the short blouses you wear with your midriff showing? I asked her. तो कहती मैंने अपनी दादी से पूछा कि भाई हमें आप मना करते हो ढकने के लिए, हमें बोलते हो ढक के रहो, कपड़े छोटे कपड़े मत पहनो, तो भाई जो आप ये इतने छोटे छोटे ब्लाउज पहन रहे हो जिसमें आपकी मिडरिफ यानी ये वाला एरिया जो फ्रंट रीजन आपकी बॉडी और आपके चेस्ट, चेस्ट और आपके वेस्ट के बीच का जो बॉडी है, कहती है आपके पेट दिखता है इसमें, तो भाई इस, तो उसका क्या? तो ये क्वेश्चन उसने अपनी दादी से पूछा भाई कि हमें क्यों मना करो, आप लोग कभी तो स्टमक दिख रहा है जब साड़ी पहनते हो। Don't argue was her reply. तो उसकी दादी ने बोला बहस मत करो मुझसे। When will we understand the dignity of a female body? Dignity यानी कि रिस्पेक्ट। तो कुमुदिनी कहती कि हम एक औरत की बॉडी की डिग्निटी यानी रिस्पेक्ट को कब समझेंगे आखिर? A dancer has to move with dignity. एक जो डांसर होती है उसको डिग्निटी यानी अपनी बॉडी को डिग्निटी यानी रिस्पेक्ट के साथ मूव करना पड़ता है जब वो डांस करती है। और क्वालिटी मच डिजायर्ड, और ये क्वालिटी डिजायर्ड है यानी कि जब डांस करोगे तो जाहिर सी बात है बॉडी तो मूव होगी ना, खड़े रह के तो डांस नहीं हो सकता। Amongst dancers but sadly missing in most specially women. कहती है ये बहुत सैड बात है कि ये क्वालिटी विमेन, औरतों में बहुत मिसिंग है कि जब भी वो डांस करती हैं तो वो अपने आप को कहीं ना कहीं कंट्रोल करती हैं, खुल के डांस नहीं करती, अपने प्रॉपर मूव नहीं कर पाती। As they taught to underplay their bodies most of their life. और इसीलिए और ऐसा वो, अ, फीमेल डांसर्स क्यों करती? क्योंकि उनकी पूरी मोस्ट ऑफ देयर लाइफ, पूरी ज़िंदगी उनको यही सिखाया गया है कि उनको अपनी बॉडी को अंडर प्ले करना है ना ढक के रखना है, जबकि एक डांसर की बॉडी डिग्निटी से, रिस्पेक्ट से मूव करती है। उसके हैंड्स, उसके लेग्स, उसके फेशियल एक्सप्रेशंस सब मूव होते हैं। My grandmother of course was not completely to blame for this attitude. कहती है कुमुदिनी कि मैं अपनी दादी को कम्प्लीटली इस एटीट्यूड और बिहेवियर के लिए मैं, अ, मतलब दोषी नहीं ठहरा सकती। It is a problem that goes deep into the texture of our society. कहती है ये तो हमारी सोसाइटी, हमारा समाज ही ऐसा है जिस वजह से मेरी दादी और हमारी सारी पीढ़ियाँ ऐसी हैं। We must embrace our senses and use them in the fullest rather than try to inhibit them. Embrace यानी कि एक्सेप्ट एंड फील, किसी चीज़ को एक्सेप्ट करना और फील करना। इनहिबिट करना, होल्ड बैक यानी पकड़ के रखना, कंट्रोल करके रखना। तो वो कहती है कि हमें हमारे सेंसेस, जो हमारे सेंस ऑर्गन्स, हमारी जो इंद्रियां हैं, उन्हें एम्ब्रेस करना चाहिए, एक्सेप्ट करना चाहिए अपनी बॉडी को और फील करना चाहिए टू द फुलेस्ट, यानी बिल्कुल completely, rather than inhibit them. और अपने ये नहीं करना चाहिए कि अपने सेंसेस, अपनी खुशियों को, फीलिंग्स को, अपने डांस को होल्ड बैक करके अंदर दबा के नहीं रखना है। Let them come out and embrace it with dignity यानी रिस्पेक्ट के साथ। Another argument I often had with my grandmother was about religion and visiting temples. एक तो कपड़ों की बात पे इसका, इसकी दादी से हमेशा बहसबाजी होती रहती थी। एक और टॉपिक जिससे कुमुदिनी की दादी से उसका आर्ग्यूमेंट होता था वो था रिलीजन यानी धर्म की कुछ बातें और मंदिर जाना के टॉपिक पे आर्ग्यूमेंट होता था। Go to the temple before your exams, God will give you strength to do well, she would say. तो इसकी दादी इसको बोलती थी कि भाई एग्जाम से पहले टेंपल जाओ, भगवान तुम्हें ताकत देंगे ताकि तुम एग्जाम में अच्छा कर पाओ। I took issue with the idea. अब कुमुदिनी को इससे इशू था, इस बात से उसको दिक्कत थी कि क्यों भाई एग्जाम से पहले मंदिर क्यों जाए। That an outside force must be bargained with the order to obtain desirable result. जो मुझे रिजल्ट डिजायरेबल है, जो मेरी इच्छा अनुसार मुझे रिजल्ट चाहिए, उसके लिए मैं भगवान से बार्गेनिंग क्यों करूं? क्या मुझे जो भगवान से चाहिए क्या वो मेरे अंदर से नहीं आ सकता? क्या मेरे अंदर भगवान नहीं है? मैं खुद प्रेयर करके जा सकती हूँ, मुझे मंदिर जाने की क्यों ज़रूरत है? भगवान से बार्गेनिंग करने की क्यों ज़रूरत है कि अरे भगवान मुझे अच्छे नंबर दे दो प्लीज़ प्लीज़, मैं एक दिन के लिए आई हूँ। तो ये सारी चीज़ें वो सोचती थी। Doesn't this strength come from inside? तो कुमुदिनी कहती थी, सोचती थी कि क्या ये ताकत भगवान से प्रेयर करने के लिए हमारे अंदर से नहीं आ सकती, मंदिर जाने की क्या ज़रूरत? I had a hard time believing that it was God alone who endowed me with this ability. Endowed यानी कि प्रोवाइडेड, किसी को कोई चीज़ प्रोवाइड करना यानी कि देना। तो कुमुदिनी कहती है कि मेरे को बहुत डिफिकल्ट टाइम और बहुत लंबा समय निकला मेरी लाइफ का इस बात को बिलीव करने में कि भगवान ने ही मुझे प्रोवाइड करी है ये एबिलिटी डांस करने की, मेरे अंदर नृत्य की जो एबिलिटी वो भगवान ने ही मुझे कहीं ना कहीं दी है। कहती है मुझे काफ़ी टाइम लगा इस बात को बिलीव करने में, बट ये बात अब मैंने बिलीव कर ली है।
Visiting temples activates your senses, though we often take this for granted. तो आप कुमुदिनी बहुत अच्छी बात कहती हैं और कहती हैं कि मंदिर जाने से आपकी सेंसेस, आपकी पूरी बॉडी, आपकी इंद्रियां एक्टिवेट हो जाती हैं। हम भले इस बात को ग्रांटेड यानी फालतू के लिए लें, लेकिन ये बात सच है। You see the grandeur of the architecture and can feel the curve of the stones. जब आप मंदिर जाते हो तो आप वहाँ का जो आर्किटेक्चर है कि मंदिर किस तरीके से बना हुआ है, कौन से भगवान की मूर्तियाँ रखी हैं, इन सबसे आप ग्रैंड्योर होते हो, यानी कि इम्प्रेस्ड हो जाते हो, अट्रैक्टेड फील करते हो कि वाह कितना प्यारा खूबसूरत मंदिर बना हुआ है। और आप स्टोन्स जो पत्थरों से पूरा मंदिर बना है उनको टच करके फील कर सकते हो कि कितनी पॉजिटिविटी है वहां पर। The scent of incense, incense यानी धूप बत्ती, जो मंदिर में धूप बत्तियां अगरबत्तियां जलती हैं उनकी सेंट, उनकी खुशबू, जो भगवान पे चढ़े हुए वहाँ फ्लावर्स होते हैं, सैंडलवुड यानी जो चंदन की खुशबू मंदिर में आती है, ये सब मिंगल हो जाती है टुगेदर, यानी सब आपस में मिक्स हो जाती है एंड एक बहुत पॉजिटिव फीलिंग देती है हमें जब हम मंदिर जाते हैं। और ये फीलिंग कभी घर पे नहीं आ सकती। You hear the ringing of the bells and the taste and taste the panchamrit. तो जब आप मंदिर जाते हो तो आप घंटी बजने की आवाज़ भी आपको आती है, सब कोई आते हैं घंटी बजाते हैं, और प्रसाद में आपको पंचामृत मिलता है। पंचामृत क्या होता है? शक्कर, हनी, कर्ड यानी दही, घी, देसी घी और काउज मिल्क यानी गाय का दूध, इन सबको मिक्स करके जब आप एक प्रसाद बनाते हो और वो पूजा में यूज होता है, उसे हम पंचामृत कहते हैं। तो ये सारी चीज़ें आप मंदिर में एक्सपीरियंस करते हो। With your palms and soles of your feet you touch the different surfaces. आप मंदिर में जब घुसते हो तो नंगे पैर जाते हो, चप्पल पहन के नहीं जाते। तो अपने पाम्स यानी अपने हथेलियों से और फुट यानी पैरों के नीचे जो सरफेस है, जो पैरों के तला है आपका, उनसे आप अलग अलग सरफेस, मंदिर की अलग अलग जगहों को टच करते हो और फील करते हो और वहाँ की पॉजिटिविटी अपने अंदर लेते हो। व्हाट एन एक्सपीरियंस! वो कहती है क्या एक्सपीरियंस होता है ये। कहती मुझे ये बिलीव नहीं होती थी अपनी दादी की बात पर, मुझे अब ये बात बिलीव हो गई है। Why do I have to bargain with God as if he some kind of agent for trading company? कहती है ये सब तो ठीक है, लेकिन अगर मुझे भगवान से कुछ मांगना हो तो क्या भगवान कोई एजेंट है क्या किसी ट्रेडिंग कंपनी के जिससे मैं बार्गेनिंग करूं कि भगवान मैं फूल चढ़ा रही हूँ, मुझे आप पास करा दो, भगवान मैं सौ रुपये का प्रसाद चढ़ा रही हूँ, मेरी जॉब लगवा दो। ये बात उनको एक्सेप्ट नहीं होती थी। Yet these arguments with my grandmother were useful in the in that uh, they may be differentiate between the sensitivity and sentimentality. तो कहती है इस तरीके के कई सारी बहस आर्ग्यूमेंट्स मेरी ग्रैंड मदर के साथ मेरी होती रहती थी, लेकिन कहीं ना कहीं ये आर्ग्यूमेंट्स मेरे लिए बहुत यूजफुल थी, क्योंकि इससे मैं डिफ्रेंशिएट कर पाई दो चीज़ों के बीच में, एक है सेंसिटिविटी और दूसरी है सेंटिमेंटैलिटी।
मैं इन आर्ग्यूमेंट से इन दो चीज़ों का मतलब समझ पाई और डिफ्रेंशिएट कर पाई कि ये दोनों चीज़ें अलग हैं और इन दोनों चीज़ों का मीनिंग भी अलग है। जो सेंसिटिविटी होती है वो फिजिकल होती है, यानी ऊपरी शरीर। हम बोलते हैं ना, अरे भाई तुम तो यहीं बैठो, तुम तो बहुत सेंसिटिव इंसान हो, बहुत जल्दी बीमार पड़ जाते हो आप। तो भाई सेंसिटिव यानी शरीर से जब आप सेंसिटिव होते हो, कमज़ोर होते हो। And sentimentality comes from inside, आपके अंदर जो आपके सेंटिमेंट्स, बेसिकली जो आपकी फीलिंग्स होती हैं, सेंटिमेंट्स होते हैं, उन्हें सेंटिमेंटैलिटी कहते हैं। इन सेंटिमेंट्स एंड फीलिंग्स को कोई भी हर्ट कर सकता है। आपको किसी ने कोई बुरी बात बोल दी, आपकी फीलिंग्स हर्ट हो गई, सेंटिमेंट्स हर्ट हो गए, तो ये चीज़ फिजिकल नहीं होती, ये इंटरनली होती है आपके अंदर। तो यही सारी चीज़ें, सेंसिटिविटी, सेंटिमेंटैलिटी, ये सब कुमुदिनी ने अपनी दादी से अलग-अलग आर्ग्यूमेंट्स करके सीखी और वो डिफ्रेंशिएट कर पाई है कि दोनों चीज़ें ये अलग हैं। Later I created a piece called Panch Paras, the five senses to explore this realm. फिर कहती है लेटर लाइफ में बहुत आगे जाके मैंने एक और डांस पीस क्रिएट किया जिसका नाम था पंच पारस। पंच पारस यानी पांच चीजें, यानी कि फाइव सेंसेस, जो आपके फाइव सेंस ऑर्गन्स होते हैं, eyes, nose, ears, tongue and आपकी स्किन। ये आपके पांच सेंस ऑर्गन्स, आपकी पांच इंद्रियां हैं, जब जो खुल जाती हैं तो आपकी पूरी बॉडी समझो जैसे सब फील करने लगती है। तो कहती है अपने सेंस ऑर्गन्स के बारे में, अपनी इंद्रियों के बारे में ही मैंने एक और डांस पीस क्रिएट किया था जिसका नाम था पंच पारस। और मैंने क्यों क्रिएट किया था? To explore this realm. Realm means field of interest, कि मुझे ये रेलम था, यानी इंटरेस्ट की बात थी मेरी कि ये सेंस ऑर्गन्स क्या होते हैं, कैसे ये वर्क करते हैं हमारी बॉडी में एंड हमारी फीलिंग्स को कैसे ये, आ, कैसे आ, किसी तरीके से आ, हमारी बॉडी उस तरीके से फील करती है इन सेंस ऑर्गन्स को लेके। तो कहती है इस चीज़ को मुझे एक्सप्लोर करना था, इसीलिए मैंने एक नया डांस पीस बनाया था जिसका नाम था पंच पारस। तो बेसिकली यहाँ पे तीन डांस पीसेस की बात हुई है जो कुमुदिनी ने बनाई है। सबसे पहली थी दुविधा, जिसको इंग्लिश में कंफ्लिक्ट कहते हैं। दूसरा था आपका अताह किम, और तीसरा है ये Panch Paras. After graduating with a degree in agriculture at the age of 18, I was left with few job prospects and was again at a crossroads. कहती है 18 साल में मुझे ग्रेजुएशन मिल गई थी अपने एग्रीकल्चर वाले कॉलेज से, और मेरे पास कुछ फ्यू, फ्यू मतलब समझो बिल्कुल कुछ ना के बराबर, ना के बराबर ही कुछ जॉब प्रॉस्पेक्ट्स थे कि हाँ भाई मैं इधर इधर एक आध जगह जॉब कर सकती हूँ, लेकिन कहीं ना कहीं मैं क्रॉस रोड पे थी, यानी कि कंफ्यूजन में ही थी अभी भी कि मतलब मुझे अभी और आगे अब क्या करूँ मैं अपनी लाइफ में।
Luckily good fortune came to me without much beckoning. Beckoning का मतलब जेस्चर टू कॉल समवन, यानी किसी को बुलाने के जब हम ऐसे बोलते हैं तो बेकनिंग होती है। तो कहती है लकीली बहुत लक की बात है कि मेरे को गुड फॉर्च्यून यानी अच्छी किस्मत मेरे पास आ गई, ज़्यादा बेकनिंग यानी मुझे किस्मत को ज़्यादा बुलाना नहीं पड़ा, अपने आप किस्मत, अच्छी किस्मत मेरे पास चल के आ गई मेरे लक से। It happened in Bombay. और क्या हुआ था, बॉम्बे में ये इंसिडेंट हुआ था। I had gone to train station to see off Suresh who was studying at Sherwood College in Nainital. कहती है मैं बॉम्बे में थी और मैं स्टेशन पे अपने भाई सुरेश को सी ऑफ करने यानी टाटा बाय बाय करने गई थी, जो कि नैनीताल में शेरवुड कॉलेज में पढ़ता था। While I was waving the train that had not now disappeared, there was a tap on my shoulder. कहती है कि ट्रेन अब भी जा चुकी थी और अभी भी मैं ट्रेन को वेव कर रही थी, बाय बाय कर रही थी अपने भाई की ट्रेन को, और मेरे पीछे मेरे शोल्डर, मेरे कंधे पे आके किसी ने टैप किया, यानी मुझे बुलाया। और ये शायद मेरी लाइफ की सबसे लकी चीज़ हुई थी। क्या था वो, कौन इंसान था, किसने इसको बुलाया था? I turned around and the woman who stood there changed the course of life. कहती जैसे मैं पीछे मुड़ी तो एक औरत, एक वुमन खड़ी थी और उसने समझो जैसे कोर्स ऑफ लाइफ, मेरी ज़िंदगी ही बदल दी। All those tedious hours of dance lessons fused into a new synergy. Tedious यानी लॉन्ग एंड टायरिंग, लंबे और बहुत थकावट, अ, भरे आवर्स यानी घंटे। फ्यूज्ड का मतलब क्या होता है? कंबाइंड। जब दो चीज़ों को हम फ्यूज करते हैं यानी कंबाइन करते हैं। सिनर्जी का मतलब क्या होता है? The combined effects of two things resulting in greater effects compare to their separate effects. जब दो चीज़ों को आप फ्यूज करते हो यानी कंबाइन करते हो तो जो उसका रिजल्ट निकलता है वो बहुत ग्रेटर, बहुत बड़ा रिजल्ट और अच्छा निकलता है। अगर यही दो चीज़ें अलग-अलग हो तो उनका रिजल्ट इतना अच्छा नहीं निकलेगा, लेकिन यही दो स्ट्रॉन्ग चीज़ें कंबाइन हो जाए तो रिजल्ट नेक्स्ट लेवल पहुंचेगा। तो कहती है कि बस जैसे ही इस औरत को मैंने देखा मेरी लाइफ चेंज हो गई। इतने थकावट भरे सालों तक जो मैंने डांस सीखा, मैं लेसन्स सीखने गई थी डांस के, ट्रेनों में धक्के खाए मैंने अपनी माँ के साथ, आज समझो सिनर्जी यानी एक कंबाइंड इफेक्ट हो गया और इसका एक बहुत ग्रेट रिजल्ट आज मुझे मिलने वाला है। वो लेडी कौन थी? उस लेडी का नाम था कोमलता दत्त और ये मेरे फादर की फ्रेंड थी। And more importantly the person who introduced Uday Shankar to the dance legend Anna Pavlova in Paris. अब उदय शंकर ये हैं, ये बहुत फेमस इंडियन डांसर हैं। एना पावलोवा ये हैं, ये एक रशियन बैलेट डांसर है, बेली नहीं बैलेट, रशिया की बैलेट डांसर है। कहती है कुम, अ, कुम, अ, कुमुदिनी कह, कुमुदिनी कहती है कि जो ये जो मेरे को लेडी बुलाने आई थी ये कोमलता दत्त थी और ये कोमलता दत्त मेरे फादर की फ्रेंड थी और ये वही लेडी थी जिसने हमारे फेमस इंडियन फेमस उदय शंकर जो डांसर है इनको मिलवाया था रशियन बैलेट डांसर जिसका नाम था अन्ना पावलोवा, उससे मिलवाया था। तो ये वही लेडी थी।
और ये एना पावलोवा कहाँ की डांसर थी? पेरिस की। And here she was telling me to join the Ram Gopal dance company based in London. और आज मुझे क्या ऑफर कर रही थी ये कोमलता दत्त, कह रही थी कि तुम Ram Gopal dance company join कर लो, और ये कंपनी कहाँ है? लंदन में। तो बस यहाँ से लाइफ चेंज हो गई हमारी राइटर की। It took some learning to adjust to working with a group of professional dancers and musicians on the move all the time. तो अब कुमुदिनी कहाँ शिफ्ट हो गई है भाई? लंदन में, इस डांस स्कूल में आ गई और यहाँ पे क्या है, सारे प्रोफेशनल डांसर्स और म्यूजिशियंस हैं, सब बहुत परफेक्ट है, ट्रेनिंग मिली हुई है सबको। तो कहती है मुझे कुछ टाइम लगा मैं, ताकि मैं लर्न कर पाऊँ, एडजस्ट करना इन सारे ग्रुप ऑफ प्रोफेशनल डांसर्स और म्यूजिशियंस के साथ। On the move all the time, मतलब on the move all the time, ये सारे प्रोफेशनल डांसर्स एंड म्यूजिशियंस सारे ही टाइम ऑन द मूव होते थे, यानी इधर उधर मूव करते रहते थे, डांस करते थे, प्रैक्टिस करते थे, कुछ ना कुछ अपने काम में लगे रहते थे। And the opportunity expose me to a very different aspect of dance education. तो कहती है कि ये जो अपॉर्चुनिटी मुझे मिली लंदन में आने की, डांस सीखने की, इससे मेरे को एक बहुत डिफरेंट एस्पेक्ट मिला डांस एजुकेशन का, यानी मैंने डांस को और अच्छे से एक डिफरेंट एस्पेक्ट से सीखा। There was a lot of dance to be learned as well. और मैंने कथक सीखा हुआ था, वो कहती मैंने सिर्फ कथक सीखा, लेकिन यहाँ पर मैंने बहुत सारे अलग-अलग डांस फॉर्म्स भी सीखे, जैसे केरला का कुम्मी, केरला का ये डांस है कुम्मी, कहती मैंने ये भी सीखा यहाँ पे। घूमर ऑफ राजस्थान, ये राजस्थान का घूमर डांस है, वो घूमर घूमर सॉन्ग देखा है दीपिका का, वही वाला। डांडिया ऑफ गुजरात, और गुजरात का डांडिया डांस जो हम गरबा डांडिया करते हैं, कहती है ये सब। कहती है मैंने कथक के अलावा ये सारे नए नए अलग अलग भी डांस सीखे। All were part of troupes repertoire. Troupe यानी कि ग्रुप्स, ग्रुप के, अपॉस्ट्रोफी एस यानी ग्रुप के, तो जो ग्रुप था डांसर्स का, ये सारे अलग अलग डांस उनका रेपेटोर था। रेपेटोर का क्या मतलब होता है? Collection of different dance forms that a group knows. तो एक डांस ग्रुप जो अलग अलग डांस फॉर्म्स को जानता है और यूज करता है स्टेज पे अपने परफॉर्मेंसेज में, उसे हम रेपेटोर कहते हैं। तो कहती है ये जो मैं प्रोफेशनल डांसर्स के साथ काम कर रही थी, इनका ये, इनके ट्रूप का यानी इनके ग्रुप का ये रेपेटोर था, ये अलग अलग डांसेज इनको आते थे और ये अपने स्टेज पे अलग अलग अपने परफॉर्मेंसेज में इन डांस फॉर्म्स को यूज़ करते थे। तो कहती है मैंने भी ये सब चीज़ें सीखी। What I enjoyed most was learning the classical Bharatnatyam from Ram Gopal himself, who was a strict disciplinarian and had a fetish for perfection of life, of line. तो कहती है जो सबसे ज़्यादा मैंने एंजॉय किया था वो था जब मैंने क्लासिकल भरतनाट्यम सीखा खुद राम गोपाल से। ये रहे राम गोपाल, ये बहुत बड़े क्लासिकल भरतनाट्यम डांसर हैं। कहती है मैंने इनसे खुद सीखा था, तब वो मेरा बेस्ट टाइम था। कहती है बहुत ही स्ट्रिक्ट डिसिप्लिनेरियन है, यानी कि बहुत डिसिप्लिन से अपना डांस को सिखाते हैं और हर स्टेप को परफेक्ट करने की इनके अंदर एक फेटिश थी, यानी extreme desire crossing all the limits, यानी कि एक पर्टिकुलर स्टेप या डांस को परफेक्ट करने के लिए इनके अंदर वो इच्छा थी कि परफेक्ट हो, और परफेक्ट करने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकते थे। तो ऐसे थे राम गोपाल, इनके Bharatanatyam dancer. However, in the end he would say, you have perfected the technique, now throw it overboard and dance. जब पूरा डांस राम गोपाल सिखा देते थे तो वो एंड में ये कहते थे, you have perfected the technique, तुमने ये जो टेक्निक है डांस को सीखने का जो तरीका है उसको तुमने परफेक्ट कर लिया है, अब तुम्हारा काम है कि इसको ओवरबोर्ड थ्रो करो और डांस करो। ओवरबोर्ड का मतलब क्या होता है? From a ship into the water. जब आप किसी चीज़ को शिप में खड़े होकर पानी में फेंकते हो, यानी आपने उसको ओवरबोर्ड फेंक दी। तो इस लाइन का मतलब ये है कि राम गोपाल कहते थे कि अब तुमने ये टेक्निक परफेक्टली सीख ली है, अब इस टेक्निक को बस स्टेज पे फेंको और फैला दो पूरे स्टेज पे और डांस करो परफेक्टली, क्योंकि अब तुम्हें टेक्निक आ गई है। This is a lesson I have tried to teach my own students. कहते हैं यही जो लेसन मैंने राम गोपाल से सीखा था, ये मैंने अपने खुद के स्टूडेंट्स को भी आज भी यही सिखाती हूँ मैं। Before you begin experimenting, you need to perfect the technique with which you experiment. अगर आप कोई नया डांस फॉर्म या नया डांस का तरीका एक्सपेरिमेंट कर रहे हो स्टेज पे कि चलो आज कुछ नया डांस दिखाते हैं पब्लिक को, तो आपको सबसे पहले जो टेक्निक है उस डांस की, यानी जो टेक्निकलिटीज, छोटी-छोटी माइनर चीज़ें, अगर उसमें आप परफेक्ट हो गए तो यानी कि आप अपने डांस को एक्सपेरिमेंट करने में सक्सेसफुल हो जाओगे। अगर छोटी-छोटी टेक्निक्स नहीं सीखी तो यानी कि आपका एक्सपेरिमेंट फेल हो जाएगा। ओके, तो ये लेसन कुमुदिनी ने राम गोपाल जी से सीखा और आज की डेट में अपने स्टूडेंट्स को भी वो यही सिखाती है। Touring with Ram Gopal not only taught me more about dance, I discovered new things about my own personality. अब राम गोपाल जी का जो ये डांस ग्रुप था ये अलग-अलग जगह टूर करता था, परफॉर्मेंसेस करता था। तो कहती जब मैं राम गोपाल जी के साथ टूर पे जाती थी, अलग-अलग जगह परफॉर्मेंस करती थी, तो सिर्फ मैंने डांस सी नहीं सीखा उनसे, मैंने इसके अलावा बहुत सारी नई चीज़ें अपनी पर्सनैलिटी के बारे में भी डिस्कवर की, यानी खोजी। Encountering people from different countries gives you a chance to look at yourself in a new light. जब आप इनकाउंटर करते हो, यानी मीटिंग, जब आप नए-नए लोगों से मिलते हो, अलग-अलग कंट्री के अलग-अलग लोगों से, तो आपको एक चांस मिलता है कि आप एक न्यू लाइट में, एक नए जोन में खुद को देखो कि आप कैसे हो in comparative comparison with these people. Okay, more often than not I found my weaknesses were brought glaringly into focus. Glaringly यानी कि इन अ डैजलिंग लाइट, यानी चमकती हुई लाइट में, एकदम फोकस में।
वीकनेसेस यानी कि आपकी कमियां। तो वो कहती है कि जब मैं नए नए लोगों से मिली, अलग अलग कंट्री में मैंने एक्सप्लोर किया, तो मुझे अपनी वीकनेसेस, अपनी खुद की कमियां मुझे खुद को दिखाई देने लगी ग्लेयरिंगली, यानी कि फोकस में दिखाई देने लगी कि नहीं कुमुदिनी तुम्हारी यहाँ गलती है, तुम्हें यहाँ अपने आप को करेक्ट करना है, तुम्हें ऐसे नहीं ऐसे बिहेव करना चाहिए। बहुत सारी चीज़ें उसने खुद के बारे में डिस्कवर की। I came to realize the importance of context, how things change when you change their placement. कहती है मुझे एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ समझ में आ गई कि जब आप किसी चीज़ की प्लेसमेंट यानी जगह बदल देते हो तो कैसे पूरी सिचुएशन चेंज हो जाती है। फॉर एग्जाम्पल, मेरे रूम में मान लीजिए मैं यहाँ बैठी हूँ और मैं अपना काम कर रही हूँ, पानी की बोतल दूर रखी है। अब मैं बार बार जब मुझे प्यास लगती है तो मैं लैपटॉप रखती हूँ, काम के बीच से जाती हूँ, इतनी दूर पानी पीती हूँ, आती हूँ, तो इतनी देर में मेरा टाइम कितना वेस्ट हुआ। लेकिन अगर मैंने उस बॉटल की प्लेसमेंट चेंज कर दी, यानी वहाँ से अपने पास यहीं रख दी, तो क्या होगा, जब भी मुझे प्यास लगेगी मैं उठा के पी लूँगी, टाइम भी वेस्ट नहीं होगा। इनफैक्ट पानी पीते पीते भी मैं लैपटॉप में अपना काम कर सकती हूँ। तो कैसे किसी पर्टिकुलर चीज़ की प्लेसमेंट, उसकी जगह चेंज करने से पूरी सिचुएशन बदलती है, ये चीज़ सीखी कुमुदिनी ने। अब इसके और इसी चीज़ों को उन्होंने उसने अपने डांस में भी यूज़ किया। One of the most striking moments of that tour was my time in post-war Germany. Striking यानी कि नोटिसेबल। कहती है जब मैं टूर कर रही थी तो सबसे नोटिसेबल मोमेंट मैंने देखा था पोस्ट वॉर जर्मनी के बाद, यानी जर्मनी में उस टाइम वॉर चल रही थी, वर्ल्ड वॉर हो रही थी, और वॉर के बाद मैंने सबसे एक अजीब चीज़ वहाँ पे देखी, यानी नोटिस करी। It was unbelievably sad place. Germany यकीन न करने जैसी एक बुरी और दुखदाई जगह बन गई थी वॉर के बाद। Hungry children begging for food is a common sight in India. Yet in Germany the same sight created a different sensation. कहती है भूखे बेचारे बच्चे, जब इंडिया में भूखे बच्चे भीख मांगते हैं तो ये जो साइट है, ये जो दृश्य है, ये हमारे लिए बहुत कॉमन है। हम कभी-कभी ध्यान भी नहीं देते बेचारे भूखे बच्चे भीख मांग रहे हैं। लेकिन यही साइट, यही दृश्य कहती है जब मैंने जर्मनी में देखा कि भूखे बच्चे वहाँ पे भीख मांग रहे हैं तो उससे मुझे एक डिफरेंट सेंसेशन हुई, मुझे सैड फीलिंग आई। क्यों भाई, इंडिया में भी गरीब बच्चे हैं, जर्मनी में भी गरीब बच्चे, बच्चे तो दोनों ही जगह है ना। तो इससे उसको चीज़ समझ में आई कि जगह बदलने से लोगों की फीलिंग्स और लोगों के पूरे प्लेसमेंट में चेंज आ जाता है। Okay, it amazed me how the same situation in a different environment evokes quite different reactions and the same in true in dance. तो कहती है इस चीज़ से मुझे, ये जर्मनी और इंडिया की चीज़ से मुझे ये चीज़ समझ में आ गई कि कैसे अगर एनवायरनमेंट, किसी जगह का आसपास वातावरण आप बदल दो तो लोगों के रिएक्शंस भी डिफरेंट हो जाते हैं। इंडिया में भूखे बच्चों को देख के मैंने नोटिस भी नहीं किया, लेकिन वही सेम चीज़ जब मैंने जर्मनी में देखी तो मुझे बहुत बुरा फील हुआ।
And the same is true in dance, और यही चीज़ डांस के फील्ड में भी बिल्कुल ट्रू है, बिल्कुल सही है। जब स्टेज पर डांस परफॉर्मेंस होता है, जब आप कुछ चीज़ें प्लेसमेंट थोड़ी चेंज कर देते हो, तुम डांसर पीछे चले जाओ, ये प्रॉप को यहाँ नहीं यहाँ रखो, तो पूरी चीज़, पूरा फंक्शन, पूरा जो परफॉर्मेंस है उसमें काफ़ी मेजर चेंजेस आ जाते हैं। One changes the placement of a choreographic piece on stage and it looks different. I myself was a changed person when I placed in different surroundings. Exactly वही चीज़ जो अभी मैंने आपको कही कि जब आप कोरियोग्राफी करते हो स्टेज पे तो वो काफ़ी डिफरेंट दिखती है अगर आप कुछ चीज़ों की प्लेसमेंट चेंज करते हो। वो कहती है आई my self, मैं खुद एक चेंज्ड पर्सनल, पर्सनैलिटी बन गई जब मेरे सराउंडिंग से मुझे, मुझे डिफरेंस मिला। यानी जब मैं इंडिया में थी तो मैं एक अलग टाइप की पर्सन थी, जब मैं लंदन आ गई, अलग-अलग कंट्रीज़ में ट्रैवल करने लगी, लोगों से मिलने लगी, तो मेरी पर्सनैलिटी में कितना चेंज हुआ। क्यों? क्योंकि मेरा एनवायरनमेंट चेंज हो गया। Still a long tour of many countries in Europe and America is exhausting. कहती है मैं राम गोपाल जी के जो ये ग्रुप है, डांस ग्रुप है, उनके साथ टूर करती रहती हूँ, कभी यूरोप में कभी अमेरिका में, अलग-अलग कंट्रीज़ में, और ये मेरे लिए बहुत एग्जॉस्टिंग है, यानी टायरिंग है, बहुत थकावट भरा है। It was constantly travelling between India and various parts of the globe. ऐसा लग रहा था मैं इंडिया में और इस ग्लोब, इस धरती के अलग-अलग पार्ट्स में कंटिन्यूसली सिर्फ ट्रैवल ही कर रही हूँ उतने टाइम से। I was abroad for 3 years and by the end I needed to go home. तो उसने रियलाइज़ किया कि मैं इंडिया के बाहर अब ऑलमोस्ट 3 सालों से हूँ और अलग-अलग कंट्रीज में ट्रैवल करके डांस परफॉर्मेंस कर रही हूँ और थक चुकी हूँ, और अब मेरे को बहुत नीड लग रही है कि मैं अपने घर जाऊँ। बट वेयर वाज होम? पर अब क्वेश्चन ये आ जाता है, अरे भाई घर है तो है कहाँ? मॉम की डेथ हो गई, डेथ हो गई, भाई सुरेश शेरवुड, अ, कॉलेज नैनीताल में पढ़ रहा है, पापा इंजीनियर हैं, हर जगह मिलिट्री कैंप्स बनाने के लिए अलग-अलग जगह ट्रैवल करते, तो घर कहाँ है, किधर जाए बेचारी? And how does one make a home for oneself? और अगर घर नहीं है तो एक इंसान अपने लिए, वन सेल्फ यानी खुद के लिए घर आखिर बनाता कैसे? Buy a house, get married, have children, make friends. फिर उसके दिमाग में दूसरा क्वेश्चन आता है, क्या मैं एक नया घर खरीद लूं, या क्या मैं शादी कर लूं, क्या मैं बच्चे पैदा कर लूं तो मुझे एक फैमिली मिल जाएगी, या मेक फ्रेंड्स, या मैं नए दोस्त बना लूं तो इससे शायद मुझे अच्छा लगे। I had only the last item on the agenda. अब इसके एजेंडा में, इसकी प्लानिंग में, कुमुदिनी की प्लानिंग में ये लास्ट आइटम, नए फ्रेंड्स बनाने का जो प्लान था वो आ गया कि चलो घर अभी नहीं खरीद रहे, शादी बच्चे नहीं कर रहे, नए दोस्त बनाती हूँ मैं, चलो। While in school in Lahore, I had made a lot of friends, but they now lived in a different country, Pakistan. अब ये वो पॉइंट ऑफ टाइम आ गया जब हिंदुस्तान एंड पाकिस्तान का सेपरेशन हो गया। कहती जब मैं लाहौर में स्कूल में पढ़ती थी, वही क्वींस मेरी कॉलेज में, कहती मैंने वहाँ पे कितने सारे फ्रेंड्स बनाए थे, लेकिन अब वो एक दूसरे देश में रहते हैं और वो देश है पाकिस्तान।
I had to obtain a visa to visit the closest friend over a weekend. अगर वीकेंड में यानी सैटरडे संडे छुट्टी पे मुझे उनको जाना है उनसे मिलने के लिए अपने दोस्तों से, तो मुझे वीज़ा लेना पड़ेगा क्योंकि अब वो पाकिस्तान में। I would like to say I am I am apolitical, but I have discovered that politics makes its presence felt even when uninvited. Apolitical का मतलब क्या होता है? नॉट रिलेटेड टू पॉलिटिक्स, जो राजनीति से रिलेटेड नहीं होता। तो कुमुदिनी कहती कि मैं एक ए पॉलिटिकल पर्सन हूँ, यानी मैं राजनीति पॉलिटिक्स से ज़्यादा कनेक्टेड या जुड़ी नहीं हुई हूँ, लेकिन फिर भी मैंने ये चीज़ डिस्कवर की, खोज निकाली कि पॉलिटिक्स कहीं ना कहीं अपनी प्रेजेंस, अपनी जगह बना ही लेती है, भले ही अनइनवाइटेड, भले ही ज़रूरत ना भी हो, पॉलिटिक्स अपनी जगह आ ही जाती है। यानी दोस्तों से मिलने के लिए भी मुझे वीज़ा लेना पड़ रहा है, पाकिस्तान जाना पड़ रहा है, इतनी लंबी प्रोसेस। तो यहाँ क्या है, मतलब अपने लोगों से मिलने के लिए मुझे पॉलिटिक्स, राजनेता, राजनीति बीच में आ जा रही है, तो पॉलिटिक्स कहीं ना कहीं बीच में आ जाती है, भले ज़रूरत ना हो तो पॉलिटिक्स अपनी टांग अड़ा ही देती है। तो ये पॉइंट कह रही है Kumudini. On my return, the last of many returns, what ultimately awaited me were marriage, children and a flat in Bombay. तो कहती है फाइनली अब मैं रिटर्न होके आ गई हूँ अब्रॉड से, अब मैं बाहर डांस नहीं करती हूँ और ये मेरी लास्ट रिटर्न थी। फाइनली अब मैं लास्ट बार अपने अब घर आ गई हूँ इंडिया में, और अब अवेट किस चीज़ के लिए मैं वेट कर रही हूँ कि चलो अब मुझे कोई सही इंसान मिल जाए तो मैं शादी कर लूँ, बच्चे कर लूँ और एक बॉम्बे में अपना घर, अपना फ्लैट ले लूँ। Finally I had a home, और फाइनली इसने एक होम, एक फ्लैट बॉम्बे में ले लिया। But it came with a strings attached, लेकिन ये घर कुछ स्ट्रिंग्स, स्ट्रिंग्स यानी डोरियाँ जो अटैच रहती है, बंधी रहती हैं आपके साथ। इसका मतलब है हियर रिस्पॉन्सिबिलिटीज एंड बाउंडेशंस। कहती है मैंने घर तो खरीद लिया लेकिन उसके साथ बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज, बाउंडेशन और ड्यूटी आ गई घर को संभालने की। I now had to manage this new home. कहती है अब मुझे अपने डांस के साथ इस नए घर को भी मैनेज करना था भाई। In a society like ours where a woman wanting to work outside the home must do so in addition to her domestic responsibilities, it is easy to feel overwhelmed. Overwhelmed यानी किसी चीज़ से या भर जाना, मास ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, जब आप बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी से भर गए हो यानी ओवरवेल्म हो गए हो। तो कुमुदिनी कहती है हम ऐसे समाज, ऐसी सोसाइटी में रहते हैं, इंडियन सोसाइटी में, जहाँ पे अगर किसी औरत को घर के बाहर जाके काम करना है तो ये एडिशन में आता है उसके साथ कि भाई आपको अगर काम करना है तो आपको अपने डोमेस्टिक घर की रिस्पॉन्सिबिलिटी सब निपटा के फिर काम करने जाना है। कहती है और इसी थॉट के साथ मैं ओवरवेल्म हो गई, यानी मैं बहुत ओवरवेल्म फील करने लगी, बहुत ज़्यादा ऐसा डिप्रेशन जैसा आने लगा कि अरे घर भी देखना है, डांस भी देखना है, जॉब भी देखना है। तो कहती है ये फीलिंग मेरे साथ उस टाइम हो गई थी जब अपना घर लिया था।
Still I didn't do too badly thanks to my supportive husband Rajinikanth. अब यहाँ पे क्या बोल रही है वो, फिर भी मैंने ये इतना बुरी जैसे इतना बुरा मैनेज नहीं करा, समहाउ मैं मैनेज कर लिया घर को भी और अपने डांस के प्रोफेशन को भी। और ये सब सिर्फ किसकी वजह से हुआ, मेरे सपोर्टिव हस्बैंड की वजह से, जिनका नाम था रजनीकांत। अब यहाँ पे क्या पता चल रहा है कि इनकी शादी हो गई, घर ले लिया। In spite of his own background in a family where men are treated as special breed, he was a good man with an extraordinary quality of believing everything. तो वो कहती है कि जो मेरा हस्बैंड रजनीकांत है वो एक ऐसे फैमिली बैकग्राउंड से आए हैं जहाँ पे मेन, आदमियों को बहुत स्पेशल ट्रीटमेंट दिया जाता है कि भाई मैन हो तुम, आदमी हो तुम, सबसे सुपीरियर हो। लेकिन फिर भी वो एक गुड मैन थे, मुझे सपोर्ट किया, मेरे डांस के करियर को उन्होंने सपोर्ट किया। लेकिन उनमें एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी थी कि वो हर चीज़ में बिलीव कर लेते थे कि हाँ ये चीज़ सही है। The word suspicion was absent from his vocabulary. जो सस्पिशन नाम का शब्द है ये इनकी वोकेबलरी, उनकी डिक्शनरी से एब्सेंट था, यानी था ही नहीं। सस्पिशन बोले तो feeling that something is possible और ट्रू, यानी सस्पिशन अगर ये हो रहा है तो क्यों हो रहा है भाई, मतलब हम अगर किसी चीज़ पे बिलीव करते हैं तो हम उसका आगे पीछे सोचते हैं कि ऐसा हो रहा है तो क्यों, कहीं सामने वाला हमको आ, मतलब हमसे कोई बेनिफिट या फ़ायदा तो लेना नहीं चाहता, कहीं ऐसा तो नहीं हो रहा। तो ये सारी चीज़ें उनके हस्बैंड सोचते ही नहीं थे, बस हर चीज़ में बिलीव कर लेते थे कि हाँ भाई ठीक है, जो आप बोल रहे हो सही है। This made him popular but unsuccessful. इस वजह से वो पॉपुलर तो हुए, फेमस तो हुए, लेकिन अपनी फील्ड ऑफ बिजनेस में अनसक्सेसफुल हो गए। इनके हस्बैंड डांस फील्ड से नहीं थे, both as a professional and as a parent. तो इनका जो प्रोफेशन था इनके हस्बैंड का, वो लॉयर का था, वो लॉ पढ़ते थे। तो अपने प्रोफेशन में भी वो अनसक्सेसफुल हो गए हर चीज़ में बिलीव करने वाली आदत की वजह से, और एज अ पेरेंट भी एक अच्छे बाप भी नहीं बनता क्योंकि वो हर चीज़ में अपने बच्चों की ईजिली बिलीव कर लेते थे। But a very accommodating husband. इन सब के बावजूद भी जो इनके हस्बैंड हैं <clears throat> वो बहुत अकोमोडेटिंग है, यानी willing to make someone happy. अपनी बीवी कुमुदिनी को और अपनी फैमिली को उन्होंने हमेशा खुश रखा। <clears throat> My biggest benefit from my association with him was in love, was the love of music he instilled in me. Instilled मतलब स्टैब्लिश करना, किसी के अंदर भर देना, फिल कर देना। तो कहती है अपने पति से एसोसिएट होने के बाद, यानी शादी करने के बाद, जो सबसे बड़ा बेनिफिट, जो फ़ायदा मुझे हुआ है वो ये है कि मेरे हस्बैंड के अंदर लव फॉर म्यूज़िक है, संगीत से वो बहुत प्यार करते हैं और वही संगीत का प्यार उन्होंने मेरे अंदर भी भर दिया, यानी मुझे भी अब म्यूज़िक के लिए जो मेरा लव है वो काफ़ी अब बढ़ गया है। डांस के लिए तो था ही था, अब मेरे अंदर म्यूज़िक के लिए भी लव बढ़ गया है। If he had chosen music as a profession, he would have done better in life. Kumudini कहती है अगर मेरे हस्बैंड ने अपना प्रोफेशन म्यूज़िक चुना होता, म्यूज़िक फील्ड में, तो वो अपनी लाइफ में कुछ बहुत अच्छा कर जाते, लेकिन But his bar at law from Lincoln's Inn in London pushed him into the wrong line of work. Lincoln Inn क्या है? लिंकन इन लंदन में एक लॉ का कॉलेज है ये, और यहाँ से इन्होंने अपना बार एट लॉ यानी लॉ की पढ़ाई करी हुई है और अपना प्रोफेशन यहीं से करते थे। तो कहते हैं कि वो कहती हैं कि उन्होंने लॉ किया इस, इस कॉलेज से और इस वजह से वो रॉन्ग लाइन ऑफ वर्क में घुस गए, यानी गलत कामों में घुस गए, जिसकी वजह से वो प्रोफेशन में अनसक्सेसफुल हो गए। I must say, I am blessed with a wonderful family, two normal and healthy children, my son Shriraj and daughter Maitreyi. तो कहती है वो कि फिर भी मैं यही बोलूँगी कि मैं कोई बहुत सुखी और अच्छी फैमिली से भगवान ने मुझे ब्लेस किया है। मेरे दो बच्चे हैं, एक बेटा है मेरा श्रीराज और एक मेरी बेटी है Maitreyi. Now married with their own children, और ये मेरे दोनों बच्चे भी अब शादीशुदा हैं और इनके भी खुद के अपने अपने अब बच्चे हैं। Looking back, I keep wondering what my contribution was as a mother, but it must have been satisfactory to attain these results. तो कहती है जब मैं लुकिंग बैक, जब मैं पीछे अपनी लाइफ में देखती हूँ और सोचती हूँ, तो मैं यही वंडर करती हूँ, यही सोचती हूँ कि मेरा एज अ मदर अपने बच्चों की लाइफ में क्या कॉन्ट्रीब्यूशन रहा है। और जब मैं अपने बच्चों को यानी ये रिजल्ट्स देखती हूँ, यानी जब मैं अपने बच्चों को सक्सेसफुल देखती हूँ, तो मुझे बहुत सेटिस्फैक्शन मिलता है। मैं सेटिस्फैक्ट्री होती हूँ कि ठीक है मेरे बच्चे सक्सेसफुल हैं, खुश हैं, यानी कि मैं एज अ मदर सक्सेसफुल रही। And yet both are completely different in their attitudes and philosophies. ये बोथ कौन कहती है, वो अपने दोनों बच्चों के बारे में कह रही है कि मेरे दोनों ही बच्चे, बच्चों के एटीट्यूड एक दूसरे से काफ़ी अलग है और फिलोसफीज यानी उन दोनों की ही थिंकिंग एक दूसरे से बिल्कुल अलग है। One has an extended sense of ambition. एक मेरा बच्चा बहुत एम्बिशन से रिलेटेड है, यानी उसको अपने लाइफ में कुछ अचीव करना है, एम्बिशियस है, कुछ करना है लाइफ में। Other allows things to transpire as they are destined to. Transpire means come out या रिवील। और जो दूसरा बच्चा है वो कहता है जैसे जैसे डेस्टिन, जैसे जैसे डेस्टिनी मुझे दिखाता जाएगा वैसे वैसे मैं करती जाऊंगी, मैं कुछ अलग से नहीं करूंगी, जैसे जैसे चीज़ें मेरे सामने आएंगी मैं ट्रांसपायर करती जाऊंगी यानी करती जाऊंगी। तो मेरे दोनों ही बच्चों की थिंकिंग एक दूसरे से अलग है। The only point on which they agree is that they disagree with my profession. <laughs> अब बड़े मज़े की बात कह रही है कि मेरे दोनों ही बच्चे एक दूसरे से बहुत अलग है, लेकिन सिर्फ एक ही पॉइंट पे दोनों एक दूसरे के साथ मेल जोल करते हैं, यानी एग्री करते हैं कि भाई हमें हमारी मम्मी का डांस का प्रोफेशन पसंद नहीं, बस इसी बात पे दोनों एग्री करते हैं। It is interesting to have this kind of variety in a family. तो वो कहती है बड़ी मज़े की बात है कि ऐसी वेराइटी ऑफ पीपल मेरी फैमिली में है। Living with a group of different personalities beneath one roof is like performing with other artists on stage.
तो कहती हैं कि एक ही रूफ, एक ही छत के नीचे जब आप अलग-अलग वैरायटी ऑफ लोगों के साथ रहते हो तो ऐसा लगता है कि आप स्टेज पे अलग-अलग आर्टिस्ट के साथ काम कर रहे हो। जब आप स्टेज पे डांस परफॉर्म करते हो क्यों तो अलग-अलग आर्टिस्ट होते हैं, कोई किसी के एक्सप्रेशंस बहुत अच्छे होते हैं, किसी का डांस अच्छा होता है, किसी के मूवमेंट्स बहुत अच्छे होते हैं। तो आप जब स्टेज पे परफॉर्म करते हो तो अलग-अलग आर्टिस्ट के साथ काम करते हो। तो कहती है ऐसा लगता है कि मैं अलग-अलग वैरायटी के लोगों के साथ रह रही हूँ, जैसे अलग-अलग आर्टिस्ट रह रहे हैं एक ही घर में और स्टेज पे परफॉर्म कर रहे हैं। The equation, the space factor, vibrations and relationships must be taken into serious consideration. Equation यानी इक्वालिटी बिटवीन टू पीपल। तो वो कहती हैं दो लोगों के बीच में इक्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे husband and wife. Space factor, दो लोगों के स्पेस, हर रिश्ते में स्पेस चाहिए, चाहे हस्बैंड वाइफ हो, मदर फादर हो या, अ, बच्चे और पेरेंट्स का रिलेशन हो, सब में एक किसी पॉइंट में स्पेस होना इंपॉर्टेंट है, नहीं तो घुटन होती है। तो वो कहती हैं जो इक्वेशन है, जो स्पेस फैक्टर है, वाइब्रेशंस और जो रिलेशनशिप, जो रिश्ते हैं, वो हमेशा हमें लाइफ में सीरियस कंसिडरेशन में लेना चाहिए। अपने रिश्तों को हमेशा सीरियसली लेना चाहिए। You are no longer performing solo. अब आप, आप, अब आप लोग अपनी लाइफ में सोलो यानी अलो, अ, अकेले परफॉर्म नहीं कर रहे हो कि भाई अकेले जॉब कर रहे हैं, अकेले कमा रहे हैं, अकेले ही खुद पे खर्चा कर रहे हैं। नहीं, अब एक फैमिली है भाई, बच्चा है, बीवी है, फैमिली है, पेरेंट्स है, सब है। तो अब आप अपनी लाइफ में अकेले परफॉर्म नहीं कर रहे हो। You belong to a larger image. आप अब एक लार्जर इमेज में आपको एक पूरी फैमिली को साथ देखना है और वैसा रोल निभाना है फैमिली को साथ। And must develop a new set of performing skills. और अब आप, आपको अलग-अलग टाइप के लोग जो आपकी फैमिली में हैं उनके साथ अलग-अलग स्किल अपनी यूज़ करके परफॉर्म करना है। किसी का गुस्से का नेचर है तो उससे उस हिसाब से चलना है। कोई बहुत ईजी गोइंग है आपकी फैमिली में तो उससे ईजी गोइंग चल गए, बड़ों के साथ बड़े, बच्चों के साथ बच्चे बन गए। इस तरीके की स्किल आपको चलानी है अपनी फैमिली को चलाने के लिए। जैसे हम स्टेज पे अलग-अलग लोगों के साथ एक डांस चलाते हैं, तो इन्होंने ये चीज़ अपने डांस के साथ कनेक्ट करके बताया अपनी लाइफ को समरी में। So Bridges is a story of how a dancer evolved in Kumudini Lakhia. तो bridges किसकी कहानी है? कि कहानी है कुमुदिनी लाखिया की, कि कैसे एक डांसर इवॉल्व हुआ, एक डांसर पैदा हुआ कुमुदिनी लाखिया के अंदर। क्योंकि कुमुदिनी लाखिया बचपन से कभी डांसर नहीं बनना चाहती थी, ये उनकी माँ का सपना था, उनकी माँ की इच्छा थी कि मेरी बेटी डांसर बने। और कैसे उनके अंदर एक डांसर इवॉल्व हुआ, जागा एक डांसर, वो आज हम पढ़ेंगे इस स्टोरी में। The essay is an autobiographical one describing in details how the author became a dancer. तो ये जो एसे है ये एक ऑटोबायोग्राफिकल है, यानी खुद कुमुदिनी लाखिया ने अपनी मुंह ज़बानी अपनी कहानी लिख के हमें बताई है। तो ये जब हम किस, जब कोई इंसान अपनी खुद की कहानी लिखता है तो हम उसे कहते हैं ऑटोबायोग्राफी, और जब हम किसी और की लाइफ पे उनकी कहानी लिखते हैं तो उसे कहते हैं बायोग्राफी। तो ये एक ऑटोबायोग्राफिकल वन है जिसमें डिटेल्स मिल रही है कि कैसे हमारी ऑथर कुमुदिनी एक डांसर बनी। In the beginning the author tells about the struggle one undergoes to learn the art of dancing. तो चैप्टर के शुरुआत में हमें ऑथर बताती हैं कि कैसे एक डांस, कि कैसे एक इंसान स्ट्रगल करता है, मेहनत करता है, अंडरगो करता है लर्न, यानी बहुत सारी चीज़ें सीखता है ये डांस का आर्ट, ये डांस की कला सीखने के लिए। She does not believe that anybody is born to dance. इनको इस चीज़ से सख्त, मतलब ये इनको लगता है कि बिल्कुल गलत है कि अगर कोई कहता है कि we are born to dance, कि हम डांस करने के लिए पैदा हुए हैं, नहीं। Anyone aspiring to become a dancer has to undergo rigorous training in a disciplined way, which itself is a struggling. तो वो कहती हैं कि अगर किसी को डांसर बनना है अपनी लाइफ में तो उनको रिगरस यानी बहुत ज़्यादा ट्रेनिंग, डिसिप्लिन, मेहनत, मशक्क़त लगती है, और ये अपने आप में ही बहुत ज़्यादा स्ट्रगल है, बहुत ज़्यादा एफर्ट लगाने वाली बात है। तो अगर मैं पैदा होते ही डांस करने लग गई और मुझे डांस की एक एक टेक्निकलिटी समझ में आ गई तो ये तो पॉसिबल ही नहीं है। आपको बहुत सारी ट्रेनिंग प्रोसेस, थकावट के थ्रू गुजरना पड़ेगा, तब जाके आपको डांस की आर्ट, ये कला आएगी। She can see clear bridges between her life experiences and her work in dance. Bridge का मतलब होता है पुल। एक पुल दो चीज़ों को आपस में कनेक्ट करता है। तो यहाँ पे क्या दो चीज़ें कनेक्ट हो रही हैं कुमुदिनी की लाइफ में? लाइफ एक्सपीरियंसेस, लाइफ में उन्होंने जितने भी चीज़ें एक्सपीरियंस किए हैं, अनुभव किए हैं, and her work in dance, और जो भी उन्होंने आज तक डांस की फील्ड में काम किया है, जितना भी उन्होंने डांस की फील्ड में काम किया और जितना भी उससे उनको एक्सपीरियंस मिला है, इससे एक ब्रिज, एक पुल बनता है उनकी लाइफ में और इससे उनकी पूरी लाइफ चली है इसी बेसिस पे। The author then says that she never wanted to become a dancer in her childhood. She joined dance due to her mother's passion to make her daughter a dancer. वही चीज़ जो अभी मैंने आपको बताई, ऑथर बताती है कि उनको कभी भी डांसर नहीं बनना था अपने चाइल्डहुड में, अपने बचपन में। ये तो उनकी माँ का पैशन, जुनून था कि मेरी बेटी एक डांसर बने, तो वो बन पाई। She describes all the hardships while learning dance, और उन्होंने पूरी हार्डशिप्स, पूरी दिक्कतें उन्होंने बताई हैं जो उन्होंने फेस करी थी एक डांसर बनने से पहले। She describes how she and her mother used to travel, uh, used to travel to Guru's house. तो जिन गुरु से इन्होंने कथक डांस सीखा था, तो क्लियरली कुमुदिनी ने चैप्टर में डिस्क्राइब किया कि कैसे हम उनके घर तक ट्रैवल करके जाते थे। सबसे पहले क्योंकि जो गुरु थे वो चौपाटी में रहते थे बॉम्बे में, और ये लोग खार में रहते थे। तो चौपाटी से पहले लोग एक ट्रेन पकड़ते थे, फिर एक बस पकड़ते थे, फिर कुछ माइल्स, मीटर्स ये लोग वॉक करते थे, तब जाके 45 मिनट्स इनको पहुंचने में लगते थे। फिर एक घंटा इनकी मम्मी एक अनहाइजीनिक गंदे से वेटिंग रूम में वेट करती थी जब तक इसकी बेटी अंदर डांस सीखती थी। फिर वो 45 मिनट्स वापस मुंबई की लोकल ट्रेन में भीड़ भड़क्के में वापस आने में लगते थे। तो ये सारी दिक्कतें उन्होंने एक्सप्लेन करी कि गुरु के घर तक पहुंचने में और डांस सीखने में ये सब चीज़ें उनको फेस करने को मिली। The author narrates that her mother could see the natural quality in her to dance. और ऑथर ने ये भी बताया कि उनकी मदर ही थी जिन्होंने इनके अंदर की नेचुरल क्वालिटी, डांस करने की जो क्वालिटी वो पहचानी थी सबसे पहले कि भाई कुमुदिनी को डांस सीखना चाहिए। हाँ, mother was inspired by the film industry to enrol Kumudini Lakhia in dance. और उनकी जो मदर थी वो कहाँ से इंस्पायर्ड थी, कहाँ से प्रेरित थी? फिल्म इंडस्ट्री से। फिल्म इंडस्ट्री में वो देखती थी गाने, डांस, तो उससे वो काफ़ी प्रेरित हुई और उन्होंने कुमुदिनी लाखिया को इनरोल कराया, यानी रजिस्टर कराया डांस लेसन्स सीखने के लिए। आगे देखते हैं। She choreographed many dance forms on the topics like. अब कुमुदिनी जब बहुत फेमस डांसर बन गई तो उन्होंने बहुत सारे कोरियोग्राफर बन गई तो उन्होंने बहुत सारे डांस फॉर्म्स कोरियोग्राफ किए अलग अलग टॉपिक्स पे, जैसे दुविधा। दुविधा यानी कॉन्फ्लिक्ट, जब आप किसी दुविधा में हो, किसी कॉन्फ्लिक्ट में हो कि मैं ऐसे करूं कि ऐसे करूं, इस सिचुएशन में मुझे कैसे बिहेव करना चाहिए, इसके ऊपर उन्होंने एक प्ले तैयार किया। अता किम नाम का उन्होंने एक और प्ले तैयार किया जिसमें वुमन की पावर उन्होंने एक्सप्रेस करी है। पंच पारस नाम का इन्होंने एक प्ले तैयार किया जिसमें इन्होंने फाइव पंच, पंच मतलब फाइव सेंसेस, हमारी पांच इंद्रियां, eyes, nose, ears, tongue and skin, इनको, इनके बारे में इन्होंने एक्सप्रेस किया है इस प्ले में। She always had disagreements about dress and religion with her grandma. Kumudini के काफ़ी सारे डिसएग्रीमेंट्स यानी काफ़ी बहस होती थी अपनी दादी माँ से related to dress and religion कि औरतों को किस तरीके के कपड़े पहनना चाहिए। दादी माँ कहती थी ढके कपड़े पहनो और ये कहती थी क्यों भाई आप लोग साड़ी पहन रहे हो तो आपकी टमी विजिबल है, तो ये, ये क्या वो नहीं है क्या, ख़राब नहीं है क्या, या रिलीजन से रिलेटेड बहुत सारे डिसएग्रीमेंट्स होते थे। लेकिन इन सारे डिसएग्रीमेंट्स के बाद भी कुमुदिनी कहती कि मेरी दादी माँ से जितने भी एग्रीमेंट्स या आर्ग्यूमेंट्स होते थे वो यूज़फुल होते थे, क्योंकि उससे मुझे सेंटिमेंटैलिटी और मुझे सेंसिटिविटी का मतलब समझ में आया कि कैसे मेरे अंदर की फीलिंग्स और कैसे मेरे बाहर का फिजिकल पेन एंड अपीयरेंस दोनों एक दूसरे से अलग हैं। She got married to a supportive husband Rajnikant and was blessed with two children, son Shri Raj and daughter Maitri. और बाद में इनकी शादी एक बहुत ही सपोर्टिव हस्बैंड से हुई जिनका नाम था रजनीकांत, और इनके दो बच्चे हुए, एक इनका बेटा श्रीराज और बेटी मैत्री। दोनों ही आपस में बहुत अलग हैं इनके बच्चे, दोनों के व्यूज़ आपस में नहीं मिलते। एक सोचता है कि मैं बहुत एम्बिशियस हूँ, लाइफ में बहुत बड़ा बनना चाहता हूँ, और एक सोचती है कि भाई जैसे जैसे चीज़ें मेरे सामने आएंगी मैं वैसे वैसे करती जाऊँगी, इतना सोचूंगी नहीं।
She believes that in life you are no longer performing solo. She कौन? हमारी ऑथर कुमुदिनी लाखिया। वो ये बिलीव करती है कि जब आप लाइफ में हो, जब आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे लोग, आपकी फैमिली आ जाती है आपकी लाइफ में, तो आप सोलो यानी अलोन अपनी लाइफ में परफॉर्म नहीं कर रहे हो कि खुद कमाया, खुद खाया, खुद अपनी फीलिंग्स के बारे में सोचा, नहीं। You have a family of different behaviours under one roof. आपके पास अब एक फैमिली है जिसमें अलग-अलग बिहेवियर के अलग-अलग लोग एक रूफ, एक छत के नीचे आपके साथ रहते हैं। One belongs to a larger image, और आपको अब लार्जर इमेज, बड़ी पिक्चर के तौर पे सोचना है कि आपको अब कैसा परफॉर्म करना है अलग-अलग नेचर के लोगों के साथ एक छत के नीचे रहने के लिए। And must develop a new set of performance skills, यानी अब आपके अंदर वैसी स्किल्स आनी चाहिए कि आप अलग-अलग लोगों के साथ कैसे परफॉर्म करोगे। यानी किसी का घर में बहुत गुस्से वाला नेचर है तो इसके साथ कैसे परफॉर्म करना है, इस किसी का अगर बहुत ईजी गोइंग नेचर है तो ठीक है, इससे उस हिसाब से चलना है, बच्चों के साथ बच्चे, बड़ों के साथ बड़े। तो ये आपकी स्किल आपको बतानी है कि एक ही छत के नीचे अलग-अलग टाइप के लोगों के साथ आपको कैसे परफॉर्म करना है, कैसे रहना है। एग्जैक्टली उसी तरह स्टेज पर भी होता है, जब आप डांस परफॉर्म करते हो तो अलग-अलग आर्टिस्ट एक स्टेज पे परफॉर्म करते हैं, किसी के एक्सप्रेशंस अच्छे होते हैं, किसी का डांस स्टाइल अच्छा होता है, किसी के मूव्स अच्छे होते हैं। आपको उनके साथ ग्रुप में कैसे परफॉर्म करना है ये आपकी स्किल है। Okay, so this was all about summary. And now let's discuss few important question and answers. Question 1, how did the author feel about her mother's passion to make her a dancer? हमारी जो ऑथर है कुमुदिनी लाखिया, वो क्या फील करती थी अपनी मदर के पैशन के बारे में? उनकी माँ के अंदर जो ये पैशन, ये जुनून था कि वो अपनी बेटी को एक डांसर बनाएंगी, इसके बारे में हमारी ऑथर क्या कहती हैं? तो आंसर है, the author never wanted to be a dancer, it was her mother who wanted to make her a dancer. Author को कभी भी डांसर नहीं बनना था, ये तो उनकी माँ थी जो चाहती थी कि मेरी बेटी एक डांसर बने। The author's mother discovered the quality in her daughter at an early age. और जो हमारी ऑथर की मदर है, यानी कुमुदिनी लाखिया की जो मदर है, उन्होंने बहुत ही अर्ली एज, बहुत ही बचपन में कुमुदिनी को डिस्कवर कर लिया था कि हाँ ये डांसर बनेगी। From then on she decided to make her a dancer, और तब से उन्होंने सोच लिया कि मैं तो इसको डांसर ही बनाऊंगी। The film industry had sparked an interest in her mother to make her a dancer. और फिल्म इंडस्ट्री, बॉलीवुड के गाने, पिक्चरों से वो काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड थी उनकी मदर, और उन्होंने सोचा कि मैं तो अपनी बेटी को एक डांसर ही बनाऊंगी। The author felt the pressure by dancing on her. अब हमारी जो ऑथर हैं कुमुदिनी लाखिया, उनको अपने ऊपर बहुत प्रेशर लगता था कि मैं, मुझे डांस नहीं करना, मुझे डांसर नहीं बनना, पर फिर भी मेरी मम्मी मुझे प्रेशराइज कर रही है, तो उनको घुटन टाइप की होती थी। By the mother, it was her mother's interest that forced the author to run around the dance schools. और जब हमारी ऑथर अलग-अलग डांस स्कूल्स में लेसन्स सीखने जाती थी, डांस सीखने, उन डांस के पाठ सीखने जाती थी, तो ये उनकी मदर का ही इंटरेस्ट था कि भाई मैं तुम्हें ले जाऊंगी, छोड़ूंगी, तुम्हारे लिए वेट करूंगी, पर तुम सीखो बस। तो this was all about her mother's passion about dancing.
Question 2, what were the lessons of life learned in her younger days that Kumudini carried into her adult life? तो कुमुदिनी लाखिया ने अपने यंगर डेज यानी बचपन के चाइल्डहुड और जवानी के दिनों में, मतलब बचपन के दिनों में बेसिकली क्या लाइफ के लेसन्स, क्या सीखे, सीखी थी अपनी लाइफ में जो उन्होंने सीख अपनी अडल्ट लाइफ, अपनी जवानी और अपनी थ्रू आउट द लाइफ उन्होंने लेसन्स को अपने साथ रखा कि मैं काम करूँगी तो इन प्रिंसिपल्स पर ही करूँगी। तो वो लेसन्स क्या थे? आंसर है, सबसे पहले तो ड्यूरिंग हर यंगर डेज उन्होंने क्या क्या सीखा। Kumudini learned varied lessons that she carried into her life. She recalls one incident when Liaquat Ali's gardener caught her brother and her picking guavas from her garden. Liaquat did not push them or corrected their mistake. Instead, asked them to freely pick them whenever they wanted to. तो अब इनो, इनको एक इंसिडेंट, एक, अ, एक वक्त याद आ रहा है जब वो लोग एक घर में रहते थे और उनके जो नेबर, उनके पड़ोसी थे, वो लियाकत अली थे। लियाकत अली बाद में जाके पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने। एक दिन कुमुदिनी लाखिया और उनका छोटा भाई सुरेश दोनों ही लियाकत अली के गार्डन में गुआवाज यानी अमरूद चुरा रहे थे। उसी वक्त जो माली, जो गार्डनर था, उन्होंने इसको पकड़ लिया और ले गए लियाकत अली के पास कि भाई ये बच्चे चुरा रहे हैं गुआवाज। तो लियाकत अली ने ना उनको चिल्लाया ना उनको पनिश किया, बल्कि उनको फ्रीली बोल दिया कि भाई तुम तो जब चाहो आओ खाओ, और ये भी जो लिए वो भी लो और खाओ, you are invited in my garden. और चेहरा जो था गार्डनर का वो बहुत गुस्से से हो गया। अब भले लियाकत अली ने हाँ बोल दिया कि तुम लोग आ जाना, लेकिन गार्डनर का चेहरा बहुत गुस्से वाला और रिवेंजफुल था कि तुम लोगों को तो मैं बताऊंगा, क्योंकि वो तो पनिशमेंट दिलवाने आया था बच्चों को, और उसने रिटर्न में क्या देखा कि भाई मेरे मास्टर ने तो इन बच्चों को अलाउ ही कर दिया। तो ये बच्चे पर बहुत डर गए, भले ही परमिशन मिल गई थी फिर भी कभी एंटर नहीं हुए इनके गार्डन में, क्योंकि वो माली से डर गए। तो ये पहला लेसन था पॉलिटिक्स से रिलेटेड जो कुमुदिनी लाखिया ने अपनी लाइफ में सीखा था कि लाइफ में पॉलिटिक्स है, एक तरफ हाँ बोल दिया और दूसरी तरफ गार्डनर ने ऐसा फेस बनाया कि हम चाह के भी अंदर नहीं जा सकते। तो ये पॉलिटिक्स लाइफ में क्या होती है, ऐसा उन्होंने पहली चीज़ सीखी लाइफ में। During her college days she understood a lot of things. और जब वो कॉलेज में भी थी तो उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें अपनी लाइफ में सीखी, जैसे, अ, बॉयज़ एंड गर्ल्स का रिलेशनशिप, क्योंकि वो गर्ल्स स्कूल से बिलोंग करती थी तो बाद में जब उन्होंने एग्रीकल्चर कॉलेज ज्वाइन किया तो वहाँ पे लड़कों के साथ पढ़ती थी। तो गर्लफ्रेंड क्या होता है, बॉयफ्रेंड क्या होती है, बॉयज़ एंड गर्ल्स के रिलेशनशिप्स क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें उन्होंने अपने कॉलेज में सीखी। This was the second lesson. The most important was discipline. तीसरा इंपॉर्टेंट जो सबसे इंपॉर्टेंट था वो उन्होंने सीखा था डिसिप्लिन से। डिसिप्लिन उन्होंने सीखा था क्वीन मेरीज कॉलेज, ये एक उनका स्कूल था, गर्ल्स स्कूल था, जहाँ पे ब्रिटिशर्स टीचर्स थे और वहाँ पे जो उनकी प्रिंसिपल थी मिसेस कॉक्स, वो भी एक ब्रिटिशर थी। वहाँ पे उन्होंने डिसिप्लिन सीखा और सीखा कि अगर डिसिप्लिन आपने अपनी डेली लाइफ में आदत बना ली तो आपके थॉट्स में भी डिसिप्लिन आएगा, आपको समझ में आएगा कि मुझे कौन सी चीज़ कब कैसे कहाँ करनी है।
Through discipline she gain discipline in her thoughts too, और इसी डिसिप्लिन से उन्होंने अपने विचारों में भी डिसिप्लिन सीखा। When her mother passed away, she understood the meaning of hunger and performed a play called Duvidha to understand the nature of conflicts. जब 14 इयर्स की एज में इनकी मदर की डेथ हो गई थी, तब जब ये स्कूल से डायरेक्ट घर आई थी तो 3 दिन तक बहुत भूखी थी, ट्रेन में उन्होंने कुछ खाया नहीं था। तो एक तरफ उनकी मदर की डेड बॉडी पड़ी और दूसरी तरफ उनके पेट में हंगर पैंग्स यानी चूहे कूद रहे थे भूख के मारे। उन्होंने अपनी इस फीलिंग को कंट्रोल कर लिया, नहीं तो लोग इनको ग्रीडी समझते और बोलते कि मदर की डेथ हो गई और खाना मांग रही है। तो उस वक्त ये क्या थी, उस वक्त वो बहुत दुविधा में थी कि मैं क्या करूं इस सिचुएशन में, अपनी माँ के लिए रोऊं कि भूख से मर रही हूँ कि कुछ खाना खाऊं। और लेटर लाइफ में जाके इन्होंने जो एक डांस प्ले बनाया इस दुविधा टॉपिक पर ही कि लाइफ में आपको किसी किसी सिचुएशन में आप दिवि-, दुविधा यानी कन्फ्लिक्ट में आ जाती हो तो आपको क्या करना चाहिए। तो ये सारे प्लेज और कॉन्फ्लिक्ट ये सब चीज़ें उन्होंने लाइफ में समझी और ये सारी लेसन्स उन्होंने सीखे अपनी यंगर लाइफ में और अडल्ट लाइफ में, और थ्रू आउट द लाइफ उन्होंने ये लेसन्स सीखे भी और अपने स्टूडेंट्स को भी यही सिखाया उन्होंने, क्योंकि बाद में एक डांस टीचर भी बन गई थी, choreographer. Next question, what were the concepts that Kumudini Lakhia represent through Duvidha, Atta Kim and Panch Paras? अब कुमुदिनी लाखिया ने बहुत सारे डांस प्लेस कोरियोग्राफ किए थे, ने बनाए थे। पहला था दुविधा, जिसको इंग्लिश में हम कॉन्फ्लिक्ट कहते हैं, दूसरा था अताह किम और तीसरा था पंच पारस। इन तीनों कॉन्सेप्ट्स, ये तीनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स हैं और इन्हीं कॉन्सेप्ट्स के थ्रू इन्होंने कुछ रिप्रेजेंट किया है, दुनिया को दर्शाया। भाई दुविधा यानी कॉन्फ्लिक्ट की किस सिचुएशन में आपको कैसा परफॉर्म करना है। अता किम में इन्होंने बताया कि एक वुमन की पावर क्या होती है, जो हिंदुस्तानी औरत होती है वो घरेलू, अ, चीज़ों में इतनी दब के रह जाती है कि वो कभी बाहर एज अ पावरफुल वुमन आ ही नहीं पाती। तो वो इन्होंने अता किम में बताया। पंच का मतलब होता है पांच यानी फाइव, आपके five senses, eyes, nose, ears, tongue and skin के क्या रोल है आपके पूरी बॉडी में और आपको कैसा फील होता है आप, जब आपके सारी इंद्रियां, आपके सेंसेस खुल जाते हैं, वो उन्होंने पंच पारस में एक्सप्रेस किया है। तो देखते हैं दुविधा या कंफ्लिक्ट नाम के प्ले में Kumudini Lakhia told about plight. Plight यानी difficult situation of a middle class woman who is attached to the traditions of homely life, कि एक मिडिल क्लास वुमन अपनी होमली लाइफ में कितनी दुविधा में बेचारी, या तो अपनी इच्छाओं को पूरा करे या अपने पति की सेवा कर ले, घर वालों की सेवा कर ले। अता किम में Kumudini uses the concept of desire for power. अता किम में कि पावर की इच्छा, कि अगर पावर आपके पास आ जाए, आपकी इच्छा है पावर चाहिए, आ जाए, तो अब यहाँ से आप अपनी पावर को यूज कैसे करोगे, अब आगे और कौन से लाइफ में रास्ते चुनोगे, जो चाहिए अब वो तो मिल गया, अब और आगे क्या। तो ये सारी चीजें अता किम में उन्होंने बताई।
Panch Paras is about the exploration of the spiritual life. Panch Paras नाम के इनके डांस प्ले में स्पिरिचुअल लाइफ यानी भगवान, इंद्रियां, मेडिटेशन, आपके फाइव सेंस ऑर्गन्स, इन सब के बारे में बहुत कुछ है। These three plays were different in essence and different in and differed in concept. इनके जो तीनों ये प्लेज इन्होंने कोरियोग्राफ किए थे वो अपने एसेंस में डिफरेंट थे, यानी तीनों की अपने अपने लेवल पे अलग ब्यूटी थी एंड डिफर्ड इन कॉन्सेप्ट्स, और इनके कॉन्सेप्ट्स भी तीनों प्ले के बिल्कुल डिफरेंट थे। अपने आप में हर एक प्ले ब्यूटीफुल और एक डिफरेंट एसेंस का था। Okay, questions and this is our first question. आपके सामने क्वेश्चन रहेगा एंड फोर ऑप्शंस गिवन है और जो सबसे सही ऑप्शन लगता है आपको उस पर आपको करना है tick mark. So let's begin with our first question. Question number one, who is the author of the essay Bridges? ये जो एसे है जिसका नाम है bridges, इसके ऑथर कौन है, यानी किसने ये लिखा है एसे? तो आपके सामने फोर ऑप्शंस है, A Arundhati Roy, B Kumudini Lakhia, C G N Devy या डी जॉन रस्किन। तो क्लियरली हमने चैप्टर जब पढ़ा है तो हमने पढ़ा था कि कुमुदिनी लाखिया के बारे में ये स्टोरी है और वो एक कथक डांसर है। उन्होंने अपनी ऑटोबायोग्राफी लिखी है, यानी अपनी आत्मकथा खुद लिखी है और हम तक पहुंचाई है। So option number B Kumudini Lakhia is the right option to this question. Next, who wanted that Kumudini should become a dancer? कौन चाहता था कि जो कुमुदिनी लाखिया है वो एक डांसर बने? वो खुद तो नहीं चाहती थी, इतना मैं बता दूं, वो खुद कभी भी नहीं चाहती थी कि मैं एक डांसर बनूं। तो कौन चाहता था, ये किसका पैशन, किसका जुनून था कि कुमुदिनी एक डांसर बने? तो ऑप्शंस है हर फादर, उनके पापा, शी हर सेल्फ, वो खुद, वो तो हो नहीं सकता, मैंने अभी बता दिया कि वो खुद कभी नहीं चाहती थी कि मैं डांसर बनूं, हर मदर या हर ब्रदर, या उनका भाई सुरेश या उनकी माँ। तो ये उनकी मदर का ही पैशन, जुनून था कि मेरी बेटी एक डांसर बने। और ये इंस्पिरेशन जो ये प्रेरित हुई थी वो पिक्चरों से, बॉलीवुड मूवीज से हुई थी, जब उन्होंने देखा कि कैसे डांस करते हैं और कुमुदिनी, कुमुदिनी एक मूवी देखकर आई और घर पे आके वैसी एक्टिंग करने लगी, इमिटेट करने लगी उस एक्टर का डांस। तो उनको वहाँ से पता चल गया कि मेरी बेटी के अंदर डांस की क्वालिटी है। और फिर वो तो समझो जैसे पीछे पड़ गई कुमुदिनी के कि डांस तो सीखना ही पड़ेगा। तो इसीलिए ये उनकी मदर का ड्रीम, उनकी मदर का पैशन था कि मेरी बेटी एक डांसर बने। So option number C is the right option to this question. Next question, who was the first teacher who taught dance to the author? वो पहले कौन से टीचर थे जिन्होंने कुमुदिनी को डांस सबसे पहले सिखाया था? तो ऑप्शन है गुरु सुंदर प्रसाद, बी राधेलाल मिश्रा, सी बिरजू महाराज या D none of the above. तो हमने क्लियरली पढ़ा था कि सबसे पहले गुरु सुंदर प्रसाद ही थे जिन्होंने कुमुदिनी को डांस सिखाना स्टार्ट किया था। ये सभी लोग बॉम्बे में रहते थे और जो गुरु सुंदर प्रसाद थे वो चौपाटी एरिया में रहते थे, कुमुदिनी और उसकी फैमिली खार में रहते थे। तो कुमुदिनी की मॉम 45 मिनट्स जाना, 45 मिनट्स वापस आना, इतना ट्रैवलिंग टाइम लोकल से बेचारी इतना मेहनत करती थी अपनी बेटी को डांस सिखाने के लिए। तो Guru Sundar Prasad was the first teacher जिन्होंने उसको डांस सिखाना स्टार्ट किया। राधेलाल मिश्रा जो थे वो भांजे यानी नेफ्यू थे गुरु सुंदर प्रसाद के। इन्होंने भी कुमुदिनी को डांस सिखाया है, लेकिन सबसे पहली बार नहीं। जब कुमुदिनी क्वीन मेरी कॉलेज जो कि उनका स्कूल था वहाँ पढ़ने गई थी बोर्डिंग स्कूल में, तो ये साथ में गए थे उनको वहाँ पे डांस लेसन्स देने के लिए। तो उन्होंने डांस लेसन्स दिए हैं कुमुदिनी को, पर बाद में सबसे फर्स्ट, सबसे पहले तो गुरु सुंदर प्रसाद ने दिए थे। भैया बिरजू महाराज नहीं दिए, बिरजू महाराज तो भाई बहुत बड़े कथक डांसर हैं, उन्होंने नहीं। नन ऑफ द अबव यानी ऊपर में से कोई ऑप्शन नहीं, ये हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. Next, when Liaquat Ali's gardener caught the author and her brother picking guavas, what did he do? सबसे पहले तो देखो लियाकत अली कौन है। अब कुमुदिनी के जो फादर हैं वो इंजीनियर थे। उनको हमेशा ना ऐसे प्रोजेक्ट्स देती थी गवर्नमेंट कि आप आर्मी वालों के मिलिट्री कैंप्स वगैरह इधर उधर बनाने जाओ। तो उनको ना ये मिलिट्री कैंप बनाने का एक प्रोजेक्ट मिला था दिल्ली में, तो इनकी फैमिली दिल्ली आए थे। अब दिल्ली में इनके जो नेबर, इनके जो पड़ोसी थे कुमुदिनी और उसकी फैमिली के, वो थे लियाकत अली, जो बाद में जाके पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर बने। तो एक दिन लियाकत अली के गार्डनर यानी उनके माली ने कुमुदिनी और उनके ब्रदर सुरेश को उनके गार्डन में से गुआवाज यानी अमरूद चुराते हुए देख लिया। उन्होंने सीधा गए और ले जाया उनको लियाकत अली के पास बच्चों को। उनको डर लगा कि भाई लियाकत अली हमें चिल्लाएंगे कि हम उनके गुआवाज, उनके गार्डन के गुआवाज ले रहे हैं, लेकिन उन्होंने तो चिल्लाया भी नहीं, बल्कि बोला जो लिए हैं वो रख लो और अगली बार और चाहिए तो और ले लेना, चुराने की ज़रूरत नहीं है। और ये सुन के गार्डनर बहुत ज़्यादा गुस्से में आ गया था। तो क्या किया गार्डनर ने जब उन, उसने पकड़ लिया तो he took them to the jail. क्या वो कुमुदिनी और उसके ब्रदर को, दोनों भाई बहन को जेल लेके गया था? No. Gave them good beatings, बहुत अच्छी पिटाई करी उन्होंने उसने? No. He ignored them. Gardener ने यानी माली ने बच्चों को इग्नोर कर दिया, जाने दिया कि हाँ भाई ले लो, बिल्कुल ऐसा नहीं करा उसने। Took them to his master, जो गार्डनर जो माली था वो वो बच्चों को अपने मास्टर, अपने मालिक के पास, लियाकत अली के पास लेकर गया। तो यस लेकर गया, लेकिन लियाकत अली ने बच्चों को कुछ नहीं बोला, बल्कि बोला जितने चाहिए और जब चाहिए गुआवास तुम लोग आके ले सकते हो मेरे गार्डन में से। So option number D is the right option to this question.
Next, what was the reaction of the author when she reached on her mother's funeral? अब ये क्वीन मेरी कॉलेज, नाम में कॉलेज है बट स्कूल था, जब ऑथर वहाँ पढ़ती थी कुमुदिनी, तो वहाँ पे उसको बोल, प्रिंसिपल ने बोला कि भाई तुम्हें घर जाना है, तुम्हारी मम्मी की तबीयत बहुत ख़राब है। जब वो पहुँची तो उसने देखा कि उसकी मदर की डेथ हो चुकी है और वो अपनी मदर के फ्यूनरल यानी अंतिम संस्कार के ओकेजन पे पहुँची है। तो उस वक्त ऑथर का क्या रिएक्शन था? तो ऑप्शन है she cried like a mad girl, वो बिल्कुल पागलों की तरह, पागल लड़की की तरह बिल्कुल ज़ोर ज़ोर से रो रही थी। नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं था। She was extremely hungry, जब वो पहुँची तो वो भयानक तरीके से भूखी थी। तो yes, she was very hungry जब अपनी मदर के फ्यूनरल पे पहुँची। She was a small girl उस टाइम पर, I guess she was 14 years old and, uh, वो 36 आवर्स की जर्नी करके आई थी लाहौर से पूरा दिल्ली तक। एंड उस टाइम पे 3 ट्रेन्स बदली थी उसने, तब जाके वो यहाँ पहुँची थी। उसने 3 दिन से कुछ नहीं खाया था, she was very hungry. तो yes, she was very hungry, उसको हंगर पैंग्स यानी भूख के चूहे कूद रहे थे पेट में। She was very sad, yes obviously उसकी मदर की डेथ हो गई थी तो she was very sad, लेकिन on the other hand she was very hungry. उसको समझ नहीं आ रहा था कि मैं खाना मांगूं कि रोऊं, खाना मांगूँगी तो लोग मुझे जज करेंगे, अरे देखो खाना मांग रही है माँ की डेथ पे आके। तो उसने अपने आप को कंट्रोल किया, but on the other hand वो सैड भी बहुत थी, इसमें तो कोई शक नहीं था। तो बी और सी दोनों सही है, that means option number D है, both B and C which is the right option. So option number D is the right option to this question. Next, which plays did the author choreograph? जो हमारी ऑथर है कुमुदिनी लाखिया, वो एक डांस कोरियोग्राफर थी, नृत्य सिखाती थी। तो कौन से प्लेज या कौन से कॉन्सेप्ट्स उन्होंने कोरियोग्राफ किए थे अपने डांस के थ्रू? तो ऑप्शंस हैं दुविधा, क्या उस प्ले का नाम दुविधा था? बी अताकिम, क्या उनके प्ले का नाम अताकिम था जिसको उन्होंने डांस के थ्रू कोरियोग्राफ किया था? सी पंच पारस, या D all of the above. So बिल्कुल क्लियरली उन्होंने ये तीनों दुविधा, अताकिम और पंच पारस, तीनों ही, अ, जो प्लेस थे वो उन्होंने अपने डांस के थ्रू कोरियोग्राफ किए थे। That means option number D all of the above is the right option to this question, option D. Next, what concept did Kumudini represent through Atah Kim? अब अताह किम नाम का प्ले था जिसको, अ, जिसके कॉन्सेप्ट्स को उन्होंने अपने डांस के थ्रू कोरियोग्राफ किया था। तो अताह किम में उन्होंने क्या कॉन्सेप्ट रिप्रेजेंट किया, क्या दर्शाया लोगों के सामने?
क्या चीज़ लेके आई थी लोगों के सामने? तो ऑप्शन है ए डिज़ायर फॉर पावर, किसी के अंदर डिज़ायर है, इच्छा है कि मेरे को पावर मिल जाए, मैं पावरफुल हो जाऊं और अपनी इच्छाओं को दबाऊं ना, अपनी पावर का यूज़ करूं। क्या ये कॉन्सेप्ट दर्शाया था उन्होंने अता किम के द्वारा? फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें हमारा आंसर मिल गया है। यही डिज़ायर फॉर पावर जो थी उन्होंने क्लियरली एक्सप्लेन करी थी अता किम द्वारा। Plight of a middle class woman, plight यानी बहुत बुरी कंडीशन एक हिंदुस्तानी मिडिल क्लास वुमन की क्या होती है, वो उन्होंने क्या अता किम में बताई थी? नहीं, उन्होंने अता किम में नहीं बताई थी, ये उन्होंने दुविधा में बताई थी। तो दुविधा नाम का जो उनका प्ले था उसमें उन्होंने बहुत बुरी कंडीशन और बुरी सिचुएशन में जो एक मिडिल क्लास हिंदुस्तानी वुमन होती है, जिसमें उसको स्लीवलेस नहीं पहनने देते, पढ़ाई नहीं करने देते, वो बाल नहीं खोल सकती, वो अपने सिर्फ हस्बैंड का खाना बनाएगी और उसी की सेवा करेगी और उससे ज़्यादा कुछ नहीं करेगी। तो एक हिंदुस्तानी इंडियन मिडिल क्लास वुमन की जो प्लाइट, जो, अ, जो उसकी बुरी कंडीशन है, वो उन्होंने एक्सप्लेन करी थी दुविधा नाम के प्ले में, नॉट इन अताकम। तो ये तो नहीं होगा। स्पिरिचुअल लाइफ, भगवानों वाली जो स्पिरिचुअल लाइफ होती है और जो आपके फाइव सेंसेस हैं, eyes, nose, ears, tongue and आपकी स्किन, जो आपकी पांच इंद्रियां हैं, ये, ये क्या रोल प्ले करती हैं आपकी लाइफ में स्पिरिचुअली यानी गॉड के कॉन्टेक्स्ट में? क्या ये इन्होंने बताया था अता किम द्वारा? नहीं, ये तो उन्होंने पंच पारस जो इनका थर्ड प्ले जो उन्होंने कोरियोग्राफ किया था उस, उसमें उन्होंने ये स्पिरिचुअल लाइफ के बारे में बताया था। नन ऑफ द अबव यानी ऊपर में से कोई ऑप्शन नहीं, तो ये तो हो नहीं सकता। क्यों? क्योंकि हमें हमारा आंसर मिल गया है which is option number A. तो अता किम में उन्होंने डिजायर फॉर पावर यानी पावर की, ताकत की इच्छा रखने वाले लोगों के बारे में उन्होंने इस कंसेप्ट को रिप्रेजेंट किया था। Next, in which Hindi movie the author has choreographed dance. अब हिंदी बॉलीवुड हमारे जो मूवीज हैं उसमें भी जो हमारी ऑथर हैं कुमुदिनी लाखिया, उन्होंने कई गानों के डांस कोरियोग्राफ किए हैं। तो कौन सी है वो हिंदी मूवीज? तो ऑप्शंस हैं A Umrao Jaan, B Sur Sangam, C both A and B, A and B दोनों, या डी देवदास। तो उमराव जान जिसमें अगर आपको याद हो तो आपके रित-, वो थे अभिषेक बच्चन और ऐश्वर्या राय, तो वो उमराव जान का जो डांस था वो कुमुदिनी लाखिया ने कथक जो था वो कोरियोग्राफ किया था। तो यस ये है Sur Sangam. I have no clue about this movie Sur Sangam, लेकिन क्लियरली इस मूवी के बारे में लिखा हुआ है आपके, अ, टेक्स्ट में अबाउट द ऑथर के अंदर कि सुर संगम नाम की भी हिंदी मूवी में जो कथक डांस था वो कुमुदिनी ने कोरियोग्राफ किया। तो यस ये भी उन्होंने दोनों किए थे। That means both A and B उन्होंने किया। देवदास जो शाहरुख खान वाली थी उसमें कोई कथक डांसर डांस फॉर्म दिखाया नहीं गया था, वो तो एक बंगाली मूवी थी, उसमें बंगाली डांस था, तो उसमें कोई भी डांस कोरियोग्राफ कुमुदिनी ने नहीं किया है। That means option number C both A and B is the right option to this question.
Next, at what age was the author sent to the boarding school? कौन सी उम्र में जो ऑथर है कुमुदिनी लाखिया उसको बोर्डिंग स्कूल भेज दिया गया था उसके पेरेंट्स ने? तो ऑप्शंस है A 5 years, B 9 years, C 10 years या डी 12 इयर्स। तो क्लियरली हमने चैप्टर में पढ़ा है कि 9 साल की उम्र में कुमुदिनी को उसके पेरेंट्स ने कहाँ भेज दिया था? Boarding school. So option number B is the right option. और क्यों भेजा था? क्योंकि जो उनके फादर थे वो, अ, जो, अ, क्या नाम है, मतलब जो उनके फादर थे वो, वो हमेशा इंजीनियर थे, तो उनको अलग-अलग जगह पे मिलिट्री कैंटनमेंट एरियाज को बिल्ड करने के लिए बुलाते। और वॉर का टाइम था उस टाइम पे, इंडिपेंडेंस हिंदुस्तान पाकिस्तान के जो वॉर का ब्रिटिशर्स का टाइम था, तो भाई क्या करें, इतना सेफ नहीं था, तो उनके पेरेंट्स ने उनको बोर्डिंग स्कूल भेज दिया। So option number B 9 years is the right option to this question. Next, which prime minister of India is referred to in the essay? अब इस एसे में हिंदुस्तान के कौन से प्राइम मिनिस्टर के बारे में रेफरेंस दी है, यानी थोड़ा बहुत उनके बारे में बताया गया है। तो ऑप्शंस हैं पीएम मोदी। अब ये कहानी तो कितनी पुरानी है, पीएम मोदी तो अभी आए हैं कुछ सालों पहले, तो ऑब्वियसली पीएम मोदी हो नहीं सकते। बी पंडित जवाहरलाल नेहरू, सी मनमोहन सिंह या डी इंदिरा गांधी। मनमोहन सिंह भी हमारे पीएम मोदी से पहले थे, यस, तो वो भी नहीं हो सकते क्योंकि वो भी अभी रिसेंट वाले हो गए, कुमुदिनी लाखिया के टाइम वाले नहीं है ये। तो या तो पंडित जवाहरलाल नेहरू होंगे या तो फिर इंदिरा गांधी होंगी। तो क्लियरली इस चैप्टर में इंदिरा गांधी हिंदुस्तान की फर्स्ट फीमेल प्राइम मिनिस्टर के बारे में रेफर करा गया और बताया गया था कि भाई एक हिंदुस्तानी इंडियन वुमन जो होती है वो बेचारी कुछ नहीं कर सकती और उसको घर में हस्बैंड का खाना बनाना है, पढ़ाई नहीं करनी, बाल नहीं खोल सकती, तैयार नहीं हो सकती, स्लीवलेस ब्लाउज नहीं पहन सकती, कुछ नहीं कर सकती, वो सिर्फ घर की होके घर की रह जाती है। लेकिन वही बेचारी लड़की जब अपने घर की विंडो के बाहर एक न्यूज़पेपर वाले को न्यूज़पेपर हिलाते हुए देखती है तो उसमें एग्जैक्टली उसकी पर्सनालिटी से ऑपोजिट दूसरी लेडी दिखाई देती है न्यूज़पेपर में। तो न्यूज़पेपर में इंदिरा गांधी की फ़ोटो होती है जिसके वाइट कलर के ऐसे बाल कवर्ड हो-, कलर्ड होते हैं, हेयर कट होते हैं। हिंदुस्तानी औरत हेयर कट नहीं कर सकती, लेकिन उसने हेयर कट करे हुए हैं। उसके हस्बैंड की डेथ के बाद भी वो कलर्ड साड़ी पहनती है इंदिरा गांधी, लेकिन वो हस्बैंड के होते हुए भी अपनी मनपसंद स्लीवलेस ब्लाउज नहीं पहन सकती। तो ये जो चीज़ थी, अ, रेफरेंस था इंदिरा गांधी का, वो इस कंटेक्स्ट में दिया गया था कि एक इतनी पावरफुल वुमन जो पूरी दुनिया को चला रही है और उसी वक्त on the contrary opposite side पे Hindustan middle class Indian woman जो है, हिंदुस्तानी औरत, वो पावर के लिए डिज़ायर कर रही है, इच्छा, इच्छुक है कि मुझे भी पावर मिले जैसी इंदिरा गांधी के पास पावर है। तो इंदिरा गांधी के बारे में मेंशन्ड है, रेफर किया है ऐसे में, that means option number D is the right option to this question.
Next, you have something to do that is offbeat, different from the done things. Who said these lines to the author? अब ये जो लाइंस हैं ये आपके ऐसे के किसी कैरेक्टर ने बोली है हमारे हमारी ऑथर कुमुदिनी को। लाइन का मतलब है कि तुम्हें कुमुदिनी कुछ ऑफ बीट करना है, कुछ हटके करना है, कुछ अलग करना है, समथिंग डिफरेंट करना है तुम्हें लाइफ में, जो डन थिंग से काफ़ी अलग है, यानी जो लोग नॉर्मली करते हैं कुमुदिनी तुम्हें वो नहीं करना, तुम्हें कुछ डिफरेंट कुछ हटके करना है। ये लाइन हमारी ऑथर कुमुदिनी को किसने कही थी? तो ऑप्शंस हैं her mother, her father, Suresh. Suresh कौन थे? उनके ब्रदर। क्या उनके ब्रदर ने बोली थी ये बातें, या उनके डांस गुरु, हर डांस गुरु? किसने बोली थी ये बात? ये बात कुमुदिनी के फादर ने उनको ये चीज़ बोली थी। और क्लियरली आपके चैप्टर में मेंशन्ड है कि कुमुदिनी के फादर ने इसीलिए बोला था क्योंकि कुमुदिनी ने जब स्कूल क्रॉस कर लिया तो वो काफ़ी कंफ्यूज थी कि उसे लाइफ में भी आगे क्या करना है। तो उसने सोचा कि मैं क्या करूं भाई आगे लाइफ में, तो फिर कुछ हटके करने को बोला उनके फादर ने उनको। तो उन्होंने एग्रीकल्चर कॉलेज, एग्रीकल्चर स्कूल जो होता है वो ज्वाइन कर लिया, यानी खेती बाड़ी वाला सब एग्रीकल्चर सीखेंगे। ये यूजुअली बॉयज़ ज्वाइन करते हैं, गर्ल्स कभी ज्वाइन नहीं करती, लेकिन कुमुदिनी ने एग्रीकल्चर कॉलेज ज्वाइन किया और वहीं से उनका ग्रेजुएशन हुआ। तो ये चीज़ उन्होंने हटके करी और अपनी फादर की बात मानी। So option number B, her father is the right option, क्योंकि ये लाइंस कुमुदिनी को उनके फादर ने ही कही थी। उनकी मदर तो हो ही नहीं सकती क्योंकि मदर की 14 इयर्स की एज में डेथ हो गई थी, और ये बात 15 इयर्स ऑफ एज की जब कुमुदिनी हुई तब की बात है, ठीक है। Next, on what kind of issues did the author had arguments with her grandmother? अब ऑथर की एक ग्रैंड मदर, एक दादी माँ भी थी कुमुदिनी की, और उनके उनके दादी माँ के साथ कई सारे आर्ग्यूमेंट्स यानी बहस होती थी। तो किन इश्यूज पे, किन टॉपिक्स पे कुमुदिनी की अपनी दादी माँ के साथ आर्ग्यूमेंट्स यानी बहस होती थी? तो ऑप्शंस हैं issues related to religion, religion और धर्म से रिलेटेड इश्यूज पे क्या उनकी बहस होती थी? तो यस होती थी। Issues related to clothes, clothes यानी कि कपड़े, लड़कियों को किस तरीके के कपड़े पहनने चाहिए, शॉर्ट कपड़े पहनने चाहिए कि लॉन्ग कपड़े पहनने चाहिए, इस तरीके के इश्यूज पे उनके बहस होती थी? यस होती थी। Both A and B, A and B दोनों। ये option number D, issues related to marriage, शादी से रिलेटेड जो भी लाइफ में इश्यूज होते हैं एक लड़की की लाइफ में, क्या उनके बारे में बहस होती थी उनकी ग्रैंड मदर से? तो ये तो बिल्कुल भी नहीं होती थी, क्योंकि कुमुदिनी तो अभी बहुत छोटी थी, शादी की एज की अभी उनकी एज ही नहीं हुई थी।
तो क्लोथ्स के बाद पे उनकी ये बहस होती थी अपनी दादी से, क्योंकि जब वो एग्रीकल्चर कॉलेज में थी तो वहाँ पे अमेरिकन प्रोफेसर्स थे जो शॉर्ट्स पहन के पढ़ाते थे। वो काफ़ी फैसिनेटेड हो गई। तो एक दिन उन्होंने सोचा मैं भी शॉर्ट्स पहन के चली जाती हूँ। तो जब वो शॉर्ट्स पहन के गई तो इतने सारे लोग उनकी लेग्स को घूरने लग गए। तो तब उन्होंने सोचा कि यार शायद मेरी दादी कहीं ना कोई जो कह रही थी वो सही कह रही थी, पर ऐसा क्यों भाई, क्लोथ्स क्यों? जब लड़कियां साड़ी पहनती तो उनकी कमर दिखती है, तब तो उनको कोई कुछ नहीं बोलता। आज मैंने शॉर्ट्स पहने, मेरे पैर सब ऐसे देखने लग गए। तो ये कुछ इश्यूज पे उनकी बहस होती थी उनकी ग्रैंड मदर से। रिलीजन के इशू पे उनकी ग्रैंड मदर कहती थी एग्जाम से पहले भाई टेम्पल जाओ, मंदिर जाओ। तो वो कहती थी मैं मंदिर जाके भगवान से बार्गेनिंग क्यों करूँ कि मेरे को अच्छे मार्क्स लेके दो। तो वो कहती थी नहीं नहीं भाई मंदिर तो जाना ज़रूरी है, अच्छा है, स्पिरिचुअल लाइफ से जुड़ा होना बहुत ज़रूरी है। फिर बाद में जाके उन्होंने रियलाइज़ किया कि नहीं, टेम्पल जाना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो बेसिकली ये वो दो इश्यूज थे जिनकी ऊपर काफ़ी आर्ग्यूमेंट्स होते थे कुमुदिनी की उनकी ग्रैंड मदर से। So option number C, both A and B is the right option to this question. Next, what did Komlata Dutt insist to the author? अभी कोमलता दत्त कौन है? कोमलता दत्त जो थी वो कुमुदिनी के फादर की फ्रेंड थी और ये काफ़ी फेमस डांसर भी थी। ओके, एक दिन ये ट्रेन स्टेशन पे गई कुमुदिनी अपने ब्रदर सुरेश को सी ऑफ करने के लिए। वो किसी कॉलेज में पढ़ने जा रहा था तो उसको सी ऑफ करने गई और वहीं पे कुमुदिनी को कोमलता दत्त मिली और उन्होंने उसको बोला कि क्या तुम राम गोपाल डांस अकेडमी जो लंदन में वो ज्वाइन करोगी, और इंसिस्ट करने लगी कि तुम करो, तुम्हारे लिए बहुत अच्छा है। तो समझो कुमुदिनी के लिए यहीं से एक टर्निंग पॉइंट था उनकी सक्सेस का उनकी लाइफ में। जब वो लंदन गई उन्होंने इतनी टूर करी खुद राम गोपाल जी के साथ जो उस समय के डांसर थे, उनके साथ ही काफ़ी फेमस भरतनाट्यम डांसर थे, उनके साथ उनकी डांस कंपनी के साथ ये ट्रैवल करती थी देश विदेश। ओके, तो उन्होंने ऑथर को क्या इंसिस्ट किया, क्या बोला? ऑप्शन है to join Ram Gopal dance company, क्या तुम Ram Gopal dance company join करोगी जो लंदन में? तो यस, फर्स्ट ऑप्शन में ही हमें हमारा आंसर मिल गया। क्या उन्होंने बोला to join dance floor academy, तो ऐसा कोई नाम मेंशन ही नहीं आपके ऐसे में। To join Kadamba dance centre, क्या उन्होंने बोला कि तुम कादम्ब डांस सेंटर ज्वाइन करोगी? तो भाई कादम्ब डांस सेंटर तो बाद में जाके कुमुदिनी ने खुद अपना डांस सेंटर खोला था। तो ये कुमुदिनी का डांस सेंटर था जो बाद में जाके उन्होंने खोला था, पहले थोड़ी था ये डांस सेंटर, तो ये नहीं। To join Vibha dance academy नहीं, तो ऐसा भी कुछ मेंशन नहीं है आपके चैप्टर में। So clearly option number A is the right option to this question.
Next, what was the name of author's husband? Author कौन है? कुमुदिनी लाखिया। उनके हस्बैंड का नाम क्या है? तो ऑप्शंस हैं ए अर्जुन, बी रजनीकांत, सी चंद्रन या डी राजू। तो ऑब्वियसली हमने चैप्टर में पढ़ा है ऑप्शन नंबर बी रजनीकांत उनके हस्बैंड थे। रजनीकांत जो साउथ का हीरो है वो इनका हस्बैंड नहीं है, कोई दूसरा रजनीकांत है। ये जो थे इन्होंने लॉ पढ़ी हुई थी कहाँ से? यूके से। तो इनके हस्बैंड बेसिकली एक लॉयर थे, बट वो ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हो पाए लॉ में। Okay, so option number B Rajinikanth is the name of author's husband, so option B is the right option. Next, Kumudini Lakhia was a renowned dash dancer. Renowned का मतलब क्या होता है? फेमस। तो कुमुदिनी लाखिया बहुत फेमस डैश डांसर थी। कौन सी डांसर थी, कौन सा डांस आता था उनको? ऑप्शन ए वेस्टर्न, क्या उनको वेस्टर्न डांस आता था? नहीं। ऑप्शन बी सालसा, क्या वो सालसा करती थी? बिल्कुल भी नहीं। ऑप्शन सी कथक, क्या वो कथक करती थी? Yes, she was a renowned यानी कि फेमस कथक डांसर। उसके अलावा उनको भरतनाट्यम भी उन्होंने सीखा था, उनको, अ, वो गरबा डांडिया भी आता था, घूमर जो डांस है राजस्थानी डांस वो भी उनको बहुत आता था। लेकिन टिपिकली जो ये फेमस किस डांस फॉर्म की फेमस डांसर थी, तो ये कथक की मेन डांसर थी। ऑल ऑफ द अबव, ये सारी चीजें उनको आती थी क्या? नहीं, उनको कथक आता था, मेन वो कथक की डांसर थी। तो option number C is the right option to this question. So children, here we come to the end of this session. I hope आपको सारे एमसीक्यूज अच्छे से समझ में आ गए होंगे। आप चाहें तो हमारे वीडियोस यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, वहाँ ना मिले तो हमारी वेबसाइट पे जाइए which is magnet brains dot com. जैसे आप वेबसाइट पे जाएंगे इस तरीके का पेज आपके सामने आएगा, CBSE English medium, CBSE Hindi medium, spoken English and so on. For example CBSE English medium के वीडियोस देखने तो इस पर क्लिक करिए। जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरीके का पेज आपके सामने आ जाएगा। यहाँ आपको अलग से इंग्लिश woven words को ऑप्शन दिया है, अगर आपको woven words के वीडियोस देखने तो उस पर क्लिक करिए। जैसे ही क्लिक करेंगे लिस्ट ऑफ वीडियोस आपके सामने आ जाएंगी। फॉर एग्जाम्पल सिलेबस का ओवरव्यू वीडियो आपको देखना है तो आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप क्लिक करेंगे मेरा वीडियो आपके सामने प्ले होना स्टार्ट हो जाएगा। So this was all about our channel. ये वो चैनल है जो आपके घर तक free of cost education provide कर रहा है, and that too quality education. So do not forget to like, subscribe and share our YouTube channel. तब तक के लिए bye bye and take care.